वीडियो ऑन कर लीजिए, ऑडियो एक बार चेक कीजिए, आवाज़ है मेरी? चलिए तीन तीन बार ओम के उच्चारण के साथ आज की क्लास को शुरू करते हैं हम। तब तक बाकी लोग भी आ जाएंगे जिनको आना होगा। रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आए तो यस कर दीजिएगा। तीन बार ओम का उच्चारण करेंगे। किसी भी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठे हैं, हाथ दोनों प्रेयर पोजीशन में, तीन बार ओम का उच्चारण। खुद से कनेक्ट हो जाएं, अपने श्वास से, शरीर से, परमात्मा से कनेक्टेड महसूस करें। अपने आप को कम्प्लीटली प्रेजेंट करें। दोनों हथेलियों को आपस में रब करें। धीरे से आंखें खोलें।
आज यहाँ पर हम सब इकट्ठा हुए हैं Transformational Yoga के बारे में जानने के लिए। आज हम कोई फिजिकल प्रैक्टिस नहीं करेंगे, हम लास्ट में थोड़ा meditation करेंगे, कोई फिजिकल प्रैक्टिस नहीं करेंगे, लेकिन उस चीज़ को समझ लेंगे। आप में से पहले yoga practice कौन-कौन लोग करते हैं, हाथ ऊपर करो। इसमें रेज हैंड का ऑप्शन होगा, जो पहले योग अभ्यास करने वाले हैं। तीन लोगों ने ही, चार लोगों ने किया अभी तक। तो फिर उसी हिसाब से मैं थोड़ा सा आगे बात बता पाऊँगा आपको, फिर मुझे बिल्कुल जीरो से शुरू करनी पड़ेगी। हम्म। बाकी करने वाले हैं नॉर्मली ये सारे जिनको मैं जानता हूँ। पहले हम Transformational Yoga के बारे में जानते हैं क्या चीज़ है, तो उसको थोड़ा सा हम स्लाइड्स के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। अभी जो हम योग अभ्यास करते हैं वो हम प्रैक्टिस करते हैं हठ योग। हठ योग का पर्पज क्या है? हठ योग का पर्पज है मोक्ष की प्राप्ति करना, एक ह्यूमन को सुपर ह्यूमन बनाना। लेकिन फ़िलहाल हमारी, हमारा ये मोटिव नहीं है। हमारा मोटिव है अभी बीमारियां ठीक करना, एक स्वस्थ जीव, एक स्वस्थ, स्वस्थ शरीर हो जाए, थोड़ा सा मानसिक तनाव कम हो जाए। अभी हमारा यही मोटिव है, इतना ही हमें हठ योग के बारे में पता है। तो जितने भी अभी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं वो हठ योग के अंतर्गत आते हैं। कोई भी योग का अभ्यास आप किसी भी प्रकार का कर रहे हो, चाहे वो बाबा रामदेव द्वारा सिखाया गया हो, चाहे वो सदगुरु द्वारा सिखाया गया हो, चाहे वो श्री श्री रविशंकर द्वारा सिखाया गया हो, कहीं से भी आपने किसी भी इंस्टीट्यूट, किसी भी स्कूल से कुछ भी सीखा हो, सारा अभ्यास वो हठ योग का अभ्यास है। तो जो Transformational Yoga है वो भी हठ योग से ही बना है। जो तना है सारे योग का वो हठ योग है। उसमें जो प्राणायाम दिए हुए हैं, उसमें जो आसन दिए हुए हैं, वहीं से सारी वो फाउंडेशन है सारी। तो Transformational Yoga जो है वो हठ योग की ही एक ब्रांच है। इसको कहा गया है integral system of yoga practice. Integral system का मतलब है कि जो एक कंप्लीट अप्रोच रखता है। हर yoga सिस्टम का अपना बेनिफिट है, अपने फ़ायदे नुकसान हैं। अब कोई फिजिकल लेवल पर ज़्यादा फोकस करता है, कोई आंतरिक लेवल पर ज़्यादा काम करता है, कोई ध्यान पर ज़्यादा फोकस करता है, कोई मेंटल fitness पर काम करता है, कोई प्राणायाम पर। अब जैसे बाबा रामदेव का जो सिस्टम है वो प्राणा प्राण के ऊपर ज़्यादा काम करता है, प्राणायाम में के ऊपर पूरा फोकस रहता है। वहाँ पर हम 20-20 मिनट, 30-30 मिनट तक भी कपालभाति, नाड़ी शोधन सब करते हैं ताकि उस इंटरनल fitness को पाया जा सके। पावर yoga जो है वो ज़्यादा मसल्स के ऊपर, जॉइंट्स के ऊपर, स्ट्रेंथ के ऊपर ज़्यादा काम करते हैं ताकि एक बॉडी शेप जो है वो प्रॉपर तरीके से आ सके। तो ऐसे हर सिस्टम ने अपने लेवल पर एक फोकस किया है और जो उसको बनाने वाले मास्टर थे उनके अकॉर्डिंग, मान लीजिए मेरी मेरा अभ्यास एडवांस आसनों का है तो मैं एडवांस आसनों से रिलेटेड ही आगे जाके फॉर्म क्रिएट कर दूँ, तो ऐसे बहुत सारी फॉर्म क्रिएट हुई हैं। तो Transformational Yoga भी उन्हीं में से एक पार्ट है। उसके बाद हम देखते हैं, एक मिनट, Transformational Yoga की शुरुआत कहाँ से हुई। इसको मैं दूसरे में खोलता हूँ, एक मिनट।
सर वॉइस नहीं आ रही।
हाँ जी, अभी आएगी, मैं अभी बोल नहीं रहा, अभी एक बार पीपीटी निकाल रहा हूँ मैं।
Okay sir.
पिक्चर्स के थ्रू आपको दिखाऊंगा मैं। थोड़ा सा नया सिस्टम है Transformational Yoga, नॉर्मली कम ही प्रैक्टिस किया जाता है, कम ही पॉपुलर है, क्योंकि पॉपुलर वो टॉपिक होते हैं जो हॉट होते हैं, जो थोड़ा सा जिसमें चटक होती है, जिसमें जो मीडिया में छाए रहते हैं। अभी एकदम से रिक्वायरमेंट है कि 10 दिन में एक 5 किलो वज़न कम कैसे करें, तो वो तुरंत एकदम से वायरल हो जाएगा वो टॉपिक। तो Transformational Yoga जो है थोड़ी सी साधना वाली चीज़ है और थोड़ा सा डीप है उसका इफेक्ट, तो उसके बारे में अभी ज़्यादा बात नहीं की जाती। Transformational Yoga की जो शुरुआत हुई है, एक महर्षि अरविंद हुए हैं। महर्षि अरविंद पढ़ा होगा, जिन्होंने योग के बारे में पढ़ा है, तो महान योगियों में से एक योगी महर्षि अरविंद भी हुए हैं, जो क्रांतिकारी भी रहे हैं और आईएएस ऑफिसर भी रहे हैं और बाद में स्पिरिचुअल गुरु भी रहे हैं। उनके साथ श्री माता जी रही हैं। श्री माता जी विदेश की महिला थी जो भारत में आई और यहाँ की आध्यात्मिकता से प्रभावित होके इन्होंने यहीं पर जीवन जीना शुरू किया और यहीं पर एक स्पिरिचुअल पार्टनर की तरह इनके साथ रह के श्री अरविंद की जो का जो समूह था उनका नेतृत्व श्री अरविंद के बाद इन्होंने किया। दोनों ही सिद्ध गुरु थे। तो श्री अरविंद का जो कॉन्सेप्ट था वो था चेतना का विकास। इनका मानना था कि जो इंसान बना है वो कोई ऐसा नहीं है कि आप इंसान बन गए तो अब इंसान ही रहोगे। जो हमारी कॉन्शियसनेस है वो एक्सपेंड करती है। मान लीजिए इस बर्थ में हम कुछ कर रहे हैं, अगले जन्म में हम कुछ और होंगे, कुछ सालों बाद हम कुछ और होंगे, मतलब एक चेतना का विकास होते होते हम यहाँ तक पहुँचे हैं। जैसे एक चौरासी लाख योनियों का एक कॉन्सेप्ट हमने सुना होगा कि हम यहाँ तक पहुँचे हैं, सारी योनियों को पार करके मनुष्य की योनि मिलती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारी चेतना का विकास होते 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 हम ह्यूमन बने हैं।
तो श्री अरविंद का जो कॉन्सेप्ट था वो ये था कि हम जो हैं और जो हो सकते हैं उसको अगर कोई इस युग में अगर कोई मदद कर सकता है तो वो योग कर सकता है। योग एक टूल प्रोवाइड करता है उस चीज़ के लिए। योग उसके लिए कोई फिलोसफी नहीं देता आपको, कोई बहुत लंबी चौड़ी बातें नहीं करता, वो कुछ अभ्यास आपको प्रैक्टिकल देता है कि ये प्राणायाम करो, इससे नाड़ियाँ शुद्ध होंगी, इससे दुख दूर होंगे, इससे मेंटल क्लैरिटी आपके अंदर आएगी। तो टूल्स योग देता है, दवाई की तरह योग काम करता है। जैसे एलोपैथी है, आप सिर में दर्द है, आपको पता नहीं सिर दर्द क्यों है, क्या कारण है, कोई मतलब नहीं, आपने एक टैबलेट खाई और सिर का दर्द ठीक। तो योग आपको एक टूल देता है, आपको अलग-अलग प्रकार के आसन, प्राणायाम, ध्यान की क्रियाएं, धारणा की क्रियाएं, एक प्रैक्टिकल टूल देता है। तो श्री अरविंद का मानना था कि योग जो है वो इस युग में और अभी जो इंसान है, जो आधुनिक इंसान है, उसके लिए सबसे परफेक्ट मेथड है कॉन्शियसनेस का विस्तार करने के लिए, चेतना के विस्तार करने के लिए। श्री माता जी जो थी वो मदर एनर्जी की एक टाइप से अवतार के रूप में इनको माना गया था, क्योंकि इन्होंने समाधि प्राप्त की थी, श्री अरविंद ने भी समाधि प्राप्त की थी। उसके बाद इन्होंने श्री माता जी के बारे में इनको मतलब एक टाइप से पूजा भी जाता है। ये माना जाता है कि जो देवी है, देवी शक्ति है, जो शिव और शक्ति का जो रूप है, वो शक्ति इनके अंदर अवतरित हुई थी। ह्यूमन कॉन्शियसनेस को आगे बढ़ाने के लिए इनकी बहुत सारी किताबें हैं, इनकी बहुत सारा लिटरेचर है, बहुत वास्ट और बहुत दिमाग खाने वाला लिटरेचर, मतलब नॉर्मल आध्यात्मिक चीज़ें नहीं हैं, बहुत एडवांस लेवल की चीज़ें हैं जो समझने में बहुत समय लगता है। तो उन्होंने yoga का एक सिस्टम बनाया कि योग सिर्फ आपको शरीर के लिए नहीं करना, आपको प्राण के लिए भी करना है, आपको अपने मन के ऊपर भी काम करना पड़ेगा, आपको अपनी आत्मा के ऊपर भी काम करना पड़ेगा, अपनी बुद्धि पर भी काम करना पड़ेगा। मतलब अगर आपको दुख दूर करने हैं, अपनी बीमारियां दूर करनी हैं और आप एक जीवन को इंसान की तरह जीना चाहते हैं, तो आपको अपनी पांचों शरीर के ऊपर काम करना पड़ेगा। अभी हम क्या हैं, हम एक शरीर हैं जिसमें श्वास चल रही है, जिसमें प्राण बह रहा है, जिसमें electric electric electricity bio electricity बह रही है, जिसमें कुछ विचार उठ रहे हैं, कुछ भावनाएं उठ रही हैं, और एक उन सारी चीज़ों को एक सोल एक्सपीरियंस कर रही है। तो जब हम कहते हैं योग कर रहे हैं, योग का अभ्यास कर रहे हैं, तो हम कह रहे हैं उन सारी चीज़ों के ऊपर हम काम कर रहे हैं, तब जाके वो योग होगा। अगर हम सिर्फ आसन करते रहें, सिर्फ सूक्ष्म व्यायाम करते रहें, सिर्फ उछल कूद करते रहें, सिर्फ सूर्य नमस्कार करते रहें, वो योग नहीं होगा। वो yoga हो सकता है, वो योग excercise हो सकता है। अगर उसी से दुख दूर होने होते तो फिर तो फिजियोथेरेपिस्ट आपके दुख बढ़िया तरीके से दूर कर सकता है। फिर तो आपकी जो अलाइनमेंट जो फिजियोथेरेपिस्ट ठीक कर देगा वो yoga teacher नहीं कर सकता।
सिर्फ शरीर ही नहीं है, शरीर एक लेयर है, फिर प्राण एक लेयर है, मन एक लेयर है, बुद्धि एक लेयर है और आत्मा एक स्पिरिचुअल बॉडी एक लेयर है। इन पांचों शरीर के बारे में हम आगे जानेंगे। तो इनके इस कॉन्सेप्ट को लेके श्री अरविंद का ये कॉन्सेप्ट, चेतना के विकास वाला कॉन्सेप्ट, और ये जो गुरु हमें दिख रहे हैं ये स्वामी सत्यानंद, बिहार योग विद्यालय के बारे में जिनको पता हो तो स्वामी सत्यानंद बिहार योग विद्यालय की जो स्थापना की थी वो स्वामी सत्यानंद ने की थी। ये जितने भी हम किताबें पढ़ते हैं योग के लिटरेचर में हाई लेवल की, वो सत, स्वामी सत्यानंद एक आसन प्राणायाम मुद्रा बंद वो स्वामी सत्यानंद के द्वारा लिखी गई है। बहुत पहुँचे हुए सिद्ध हैं और योग के ऊपर इन्होंने बहुत सारा रिसर्च वर्क किया हुआ है। जितना भी हम कॉन्सेप्ट फॉलो कर रहे हैं आज के दिन, बाबा रामदेव यानी पतंजलि योग पीठ में जो सिखाया जा रहा है, श्री श्री रविशंकर द्वारा जो सिखाया जा रहा है, जितने भी गुरु सिखाए जा रहे हैं, उन सबसे पहले काम जो योग के ऊपर किया हुआ है वो स्वामी सत्यानंद ने किया हुआ है। वो आसन प्राणायाम मुद्रा बंद जो बुक लिखी हुई है, सब सारे योग अभ्यास, सारे सूक्ष्म व्यायाम वहीं से लिए गए हैं। वो मूल किताब है, वहीं से। अब जैसे मैं उस किताब को पढ़ूं, कुछ और बना के कुछ तीसरी चीज़ मैं पेश कर दूं, तो स्वामी सत्यानंद ने एक रिसर्च वर्क किया है बहुत बढ़िया वाला योग के ऊपर। अब इनके शिष्य स्वामी विद्यानंद जी, जी जी लक्ष्मी जी, श्री अरविंदो घोष जो आप कह रहे हैं वही अरविंदो घोष, उन्हीं के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। ये स्वामी विद्यानंद हैं। स्वामी विद्यानंद पहले स्वामी सत्यानंद, स्वामी सत्यानंद से इन्होंने संन्यास दीक्षा ग्रहण की, इनके भी सानिध्य में रहे, यहाँ से भी योग की शिक्षा प्राप्त की। और श्री अरविंदो पांडिचेरी में भी इन्होंने अपने इनके उसमें आश्रम में भी रहे हैं, तो वहाँ से भी इन्होंने दीक्षा और सारी शिक्षा दीक्षा ली है। तो इन्होंने फिर इस पूरे सिस्टम को मिला के, यानी बिहार योग विद्यालय के अनुसंधान और योग अभ्यास को मिला के और अरविंदो के चेतना के विकास को मिला के इन्होंने Transformational Yoga की स्थापना करी। यह स्वामी विद्यानंद, और ये अभी भी जीवित हैं। इन तीनों में से अभी यही जीवित हैं। इन्होंने yoga अलायंस की भी स्थापना करी है। जो yoga अलायंस सुनते हैं ना हम, yoga अलायंस सर्टिफिकेट मिलते हैं, yoga अलायंस यूएसए, एक yoga अलायंस इंटरनेशनल के नाम से है, वो स्वामी विद्यानंद ने उसकी स्थापना करी है और स्वामी विद्यानंद ने Transformational Yoga की भी स्थापना करी है। अब Transformational Yoga जो है ये आपके शरीर के ऊपर, आपके प्राण के ऊपर, आपके चक्रों के ऊपर, आपके मन के ऊपर पूरा काम कर सके, तो इन्होंने कुंडलिनी yoga की, एक मिनट शेयर करता हूँ इसको।
इन्होंने कुंडलिनी yoga, मंत्र yoga, हठ yoga, इन सारे योग की पद्धतियों को मिला के एक प्रैक्टिस डेवलप की सालों साल अभ्यास करने के बाद। और ये जो Transformational Yoga है ये भारत में कम प्रचलित है, लेकिन विदेशों में बहुत, पूरे वर्ल्ड में प्रैक्टिस की जाती है। जो सीरियस हैं योग साधक, जिनको कुंडलिनी के ऊपर काम करना है, जिनको अपने चक्रों पर काम करना है, जिनको रियल सेंस पता है। अभी हमारे देश में तो थोड़ा सा रियल सेंस योग की नहीं प्रैक्टिस की जाती, क्योंकि इनका अभी ध्यान अटका हुआ है सिर्फ बीमारियों के ऊपर, जो कि कभी ठीक होने वाली नहीं है। जिस हिसाब से हम प्रैक्टिस कर रहे हैं उस हिसाब से वो कभी ख़त्म होने वाली नहीं है। तो यहाँ पर थोड़ा सा अभी शरीर के ऊपर अटके हुए हैं, लेकिन जो थोड़ा सा गहरे उतरते हैं वो Transformational Yoga का अभ्यास करते हैं, सीखते हैं। वो Transformational Yoga, क्रिया yoga और जो डीप हैं यिन yoga, उनका अभ्यास करते हैं, जो एनर्जी के ऊपर काम करते हैं, जो एनर्जी सिस्टम, जो पांचों सिस्टम के ऊपर काम करते हैं। अब उसके बाद हम ये देखते हैं जो Transformational Yoga है वो मानता है कि आप सिर्फ एक भौतिक शरीर नहीं हैं, आप ये पांच शरीर हैं। आप जो दिख रहे हैं वो सिर्फ भौतिक शरीर नहीं है। अगर सिर्फ भौतिक शरीर होते तो डॉक्टर आपको ठीक कर पाते। आप मन भी हैं, आप बुद्धि भी हैं। आपकी जो 80% बीमारियां हैं वो साइकोसोमेटिक हैं, वो आपके बुद्धि में विचार से पैदा हुई, मन में भावनाओं से पैदा हुई और शरीर में जाके वो रिफ्लेक्ट हुई हैं। 80% बीमारियां साइकोसोमेटिक हैं, मनोकायिक हैं, मतलब जो मन में पैदा होके शरीर में पैदा हुई हैं, दिख शरीर में रही हैं, रिफ्लेक्ट वो शरीर में हुई हैं। जैसे सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम आ जाए तो प्रॉब्लम हार्डवेयर में आ जाएगी, आपका कंप्यूटर बंद हो जाएगा, तो उसी प्रकार शरीर में आती हैं। तो ये पांच शरीर का कॉन्सेप्ट फॉलो किया जाता है। फिजिकल बॉडी जो है वो है आपका भौतिक शरीर, जो भोजन से बनता है, जो अन्न से बनता है, जो आप जिसको अन्न में कोश भी कहते हैं, जो पंच तत्व से बनता है, वात पित्त कफ से बनता है, सप्त धातुएं जिसमें होती हैं। इन सब चीज़ों के संतुलन के लिए भी इसमें अभ्यास बताए गए हैं। जब हम भौतिक शरीर पर काम करते हैं तो फिर हम धीरे-धीरे उस प्रैक्टिस में डीप उतरना शुरू करते हैं, फिर हम उसमें प्राणायाम ऐड करते हैं। आसनों को करते करते, अभी तो हम हठ योग में क्या अभ्यास करते हैं, सिर्फ आसन किया, उसी को 3 से 5 बार रिपीट किया, हो गया। लेकिन यहाँ पर पहले आसन सीखा जाता है, जब आसन करना आ गया तो उस आसन में प्राणायाम किया जाता है। जब प्राणा, प्राण में शरीर के ऊपर आप काम करते हैं तो आप आसन की प्रैक्टिस में प्राणायाम भी करते हैं। जब प्राणायाम हो जाता है तो फिर उसमें मंत्र ऐड किया जाता है ताकि मेंटल बॉडी आपकी इफेक्ट हो सके, उस वो एक्टिवेट हो सके। जब आपका अभ्यास थोड़ा और लंबा हो जाता है एक आसन में रुकने का, तो फिर उसके अंदर माइंडफुलनेस यानी सेल्फ ऑब्जर्वेशन भी प्रैक्टिस किया जाता है, रिलैक्सेशन प्रैक्टिस किया जाता है। एक सूत्र पढ़ा होगा हमने, हम हर आसन स्थिर सुखम आसनम, उस सुख की स्थिति को कैसे प्राप्त करें? जब उस आसन में हम रेस्ट कर सकेंगे, रिलैक्स कर सकेंगे, शिथिल हो सकेंगे, तभी तो हम कर पाएंगे ना। अब मैं आपको कहूँ कि ताड़ आसन में रिलैक्स होने की कोशिश करो, पूरा शरीर खींच रखा है, कैसे रिलैक्स करेंगे हम? लेकिन जब आप उसमें अभ्यास करते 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 अपने श्वास को भी कंट्रोल कर लोगे, मंत्र के द्वारा अपने विचार को भी कंट्रोल कर लोगे, तब आप धीरे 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 एक उस शांति की और सुख की अवस्था तक पहुंच सकोगे। पुराने ज़माने में हमने देखा होगा, टीवी सीरियल्स में देखा होगा, पुराने ज़माने में तो क्या एक पैर पर खड़े होके साधना करते थे और मंत्र जाप भी करते थे कि ओम नमः शिवाय। वो हमारे जो चलते हैं, रावण ने भी एक पैर पर खड़े होके ओम नमः शिवाय की चैंटिंग जाप किया था, तपस्या करते थे। तो क्या करते थे? शरीर को स्थिर किया आसन के द्वारा, प्राण को स्थिर किया प्राणायाम के द्वारा, और मन को स्थिर किया मंत्र के द्वारा, और फिर किसी एक देवी देव की एक शक्ति की साधना की, तो वो तपस्या कहलाती थी, वो योग कहलाती थी, और वहाँ पर वो कनेक्टिविटी बन पाती थी। फिर दिखाते हैं कि शिव जी प्रकट हो जाते थे। प्रकट होने का मतलब वहाँ उनके तार जुड़ जाते थे, योग हो जाता था। तो वही साधना यहाँ पर हम प्रैक्टिस करते हैं। पहले आसन, फिर प्राणायाम, फिर मंत्र, और फिर माइंडफुलनेस और सरेंडर। स्पिरिचुअल बॉडी के लिए हम प्रैक्टिस करते हैं भक्ति, समर्पण, यानी कारण शरीर जिसको हम बोलते हैं। ये पांच शरीर का कॉन्सेप्ट इसमें प्रैक्टिस किया जाता है। उसके बाद एक और कॉन्सेप्ट इसमें आता है। अभी मैं सारी चीज़ों के हाईलाइट आपको थोड़े-थोड़े बता रहा हूँ, फिर इनकी सारी डिटेल और इनको किस पर्पज़ के लिए कौन सी excercise करनी है वो तो हम पूरा कोर्स में ही सीख पाएंगे, लेकिन अभी मैं सारी चीज़ों की थोड़ा-थोड़ा समझा रहा हूँ आपको। फिर इसमें कॉन्सेप्ट आता है कि जो पांच शरीर हैं, वो पांच शरीर भी ऐसे नहीं है कि सिर्फ पांच ही शरीर हैं, वो समझ लीजिए दस शरीर हैं। उसके दो रूप हैं, प्योर और इम्प्योर, यानी शुद्ध और अशुद्ध। आपका एक भौतिक शरीर है, वो शुद्ध भी है और जब अशुद्ध भी है। अभी जो भौतिक शरीर है वो अशुद्ध है हमारा, उसको शुद्ध करने के लिए क्या करना पड़ेगा? पहले तो हमें भौतिक शरीर पर काम करना पड़ेगा, उस भौतिक शरीर को अशुद्ध से शुद्ध करना पड़ेगा। जब वो शुद्ध हो जाएगा तो फिर हम प्राण शरीर के ऊपर जाएंगे। फिर प्राण शरीर को अशुद्ध से शुद्ध करना पड़ेगा, प्योरीफाई करना पड़ेगा।
फिर उसको प्योर प्योर कर दिया हमने, फिर हम मेंटल बॉडी पर जाएंगे, वो भी अशुद्धियाँ जो मन की अशुद्धियाँ हैं उनको ठीक करना पड़ेगा। इन सारी चीज़ों के लिए अभ्यास बताए गए हैं। प्योर और इम्प्योर बॉडी, ये पांचों शरीर जो हैं ये शुद्ध भी हैं और अशुद्ध भी हैं। आपके नीचे के चक्र और ऊपर के चक्र ये कैसे रिलेट करते हैं ये इसमें समझाया जाता है। आपका जो भौतिक शरीर है वो सीधा सीधा कनेक्ट है आपके स्पिरिचुअल बॉडी से, आध्यात्मिक शरीर से, यानी कारण शरीर से इंटरकनेक्टेड है ये। इस प्रकार से कॉन्सेप्ट पूरा समझाया जाता है। और पांचों शरीर जो हैं पांचों तत्व से भी कनेक्टेड हैं। उन तत्वों को संतुलित करने के लिए कुछ मंत्रों का अभ्यास किया जाता है। पांच शरीर हो गए, प्योर इम्प्योर फॉर्म हो गई उसकी, इनको ठीक करने के लिए अभ्यास बताए गए हैं। उसके अलावा कॉन्शियसनेस को, ये कॉन्सेप्ट भी बढ़िया है, आप समझेंगे तो थोड़ा सा। ये एक चार्ट दिख रहा है, इसको मैं थोड़ा हाईलाइट करता हूँ, आपको थोड़ा समझ में आएगा कि चेतना का विकास क्या। जो सेल्फ हीलिंग जिन्होंने की थी उनको तो मैंने ये समझाया था, आप भी इसको समझ लीजिए। अगर इसको आप देख पा रहे हैं तो एक बार इसको ध्यान से पढ़ने की कोशिश करो। अभी हम जो जी रहे हैं, यह अगर हमारी चेतना का चार्ट है तो अभी हम जो जी रहे हैं वो इस स्तर पर जी रहे हैं, इस थ्री डी वर्ल्ड में जी रहे हैं, थर्ड डायमेंशन जो चीज़ें दिखती हैं उन उसी वर्ल्ड में हम जी रहे हैं। यहाँ पर हम क्या फील करते हैं? शेम, गिल्ट, ग्रीफ, फियर, डर, मतलब ऐसे भाव में अभी हम जी रहे हैं। आप अपने जीवन को, अपनी चेतना के विकास को जानना है तो उसका ये चार्ट है, आप अभी इसको पढ़ लो, आपको पता चल जाएगा आप किस लेवल पर अभी एग्जिस्ट करते हैं, आपकी चेतना कितनी ऊपर उठी हुई है। उसके लिए किसी गुरु की पूछने की ज़रूरत नहीं, किसी टेस्ट की ज़रूरत नहीं, इस चार्ट में से देख लीजिए आप अभी क्या महसूस करते हैं। अगर आप अभी, अभी गिल्ट फील में हैं, डर में हैं, असुरक्षा में हैं, तो आप, आपका, आपकी जो चेतना है नीचे के चक्रों में ही है। ये नीचे के तीन चक्र, जो तीन चक्र हैं। फिर आप धीरे धीरे हौसला करना शुरू करते हैं, चीज़ों को स्वीकार करते हैं, तो धीरे धीरे आपकी चेतना ऊपर उठती है हृदय चक्र तक। हम समझ, हम पढ़ते ना कई बार कि कुंडलिनी यहाँ पहुँच गई, यहाँ पहुँच गई, फिर कोई कहता कि यहाँ पर कुछ फीलिंग हो रहा है। इतना आसान काम नहीं है कि कुंडलिनी कहीं पहुँच जाएगी आपकी एकदम से। चेतना का विकास कोई इतनी छोटी घटना नहीं है। माइक आप म्यूट रखिएगा अपना, बाद में हम।
बाद में हम क्वेश्चन आंसर का समय देंगे सबको। अभी हम महसूस कर रहे हैं आप इस जीवन को, ये सारी वाइब्रेशन समझ लीजिए आप, ये एक वाइब्रेशन का लेवल है। अभी आप वाइब्रेट कर रहे हैं यहाँ पर, इस लेवल पर वाइब्रेट करने की वजह से आपके शरीर की जो वाइब्रेशन है, आपकी चेतना की जो वाइब्रेशन है यहाँ पर है। तो आप इस संसार को कैसे महसूस करते हैं? दुख, गिल्ट, असुरक्षा, भय, ये सारी चीज़ें। आपको लगता है कि सारी दुनिया नेगेटिव हो गई है, सब हमारा नुकसान करने पर तुले हुए हैं। इस भाव में हम अगर आप अभी जी रहे हैं तो समझ लीजिए अभी आपकी चेतना यहाँ पर है। फिर जब हम योग अभ्यास करते हैं, योग अभ्यास करते हैं तो धीरे धीरे नेक्स्ट स्टेज जो आती है वो सेल्फ इम्प्रूवमेंट की आती है। ये योग अभ्यास आसनों के द्वारा भी हो सकता है, भक्ति के द्वारा भी हो सकता है, ये अलग अलग मार्ग से भी हो सकता है, कर्म योग के द्वारा भी हो सकता है। आप योग का किसी भी तरीके से अभ्यास कर रहे हैं तो आपकी चेतना ऊपर उठना शुरू होती है, आप चीज़ों को स्वीकार करना शुरू करते हो, थोड़ा लाइट फील करना शुरू करते हो, अंदर से आपको कुछ इंट्यूशन आनी शुरू होती है, आपको समझ में आता है कि चीज़ें इतनी भी ख़राब नहीं हैं जितनी हम समझ रहे हैं। एक सेल्फ इम्प्रूवमेंट की स्टेज में आ जाते हो तो आपकी चेतना का विकास हो रहा है। फिर धीरे धीरे आप वननेस की स्टेज में आते हो। वननेस की स्टेज में आपको लगता है कि सारे पेड़ पौधे, सारी चीज़ें, सारे व्यक्ति हम एक दूसरे से इंटरनली कनेक्टेड हैं, कहीं ना कहीं हमारा ही विस्तार है वो, हम किसी और का विस्तार है। एक ही मतलब एक ही बीज से एक वृक्ष बना है, उस पर ही हजारों पत्ते लगे हुए हैं, वही हम सब हैं। तो ऐसे इंटरकनेक्टेड आप फील करते हैं तो फिर आप समझें कि आप यहाँ तक पहुँचे हैं, फिफ्थ डायमेंशन तक। इस प्रकार से करते करते धीरे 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 आपकी चेतना का विकास होता है और आप फिर मानव से महामानव बनते हैं। ये आप जीरो से हीरो बनने तक का, जैसे हम क्लास में पढ़ते हैं, ये नर्सरी क्लास है तो ये मास्टर क्लास है, यहाँ तक हमें पहुँचना है। अगर आप अभी भी संस्कार संसार को दुख के रूप में देख रहे हैं, पीड़ा के रूप में देख रहे हैं और आपको लग रहा है कि ये तो मेरा भाग्य ही खराब है, मेरी किस्मत ही खराब है, तो समझ लीजिए अभी आपकी चेतना का विकास हुआ नहीं है। और वो कब होगा? प्रैक्टिकल टूल, योग का अभ्यास। मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ Transformational Yoga से होगा, किसी भी प्रकार की योग का अभ्यास। हाँ, सिर्फ excercise करते रहे तो शरीर पर ही अटके रहोगे, प्राणायाम भी करने पड़ेंगे, ध्यान भी करना पड़ेगा, अपने लेफ्ट राइट ब्रेन को बैलेंस भी करना पड़ेगा, इड़ा पिंगला नाड़ी को संतुलित करना पड़ेगा, माइंडफुल भी होना पड़ेगा। अपने पांचों कोष पर जब आप काम करोगे तो धीरे धीरे प्रोग्रेस होगी।
और मैंने अपनी लाइफ में ये सारी स्टेजेस महसूस करी हैं। मैं ये नहीं कहता कि मैं कोई सिद्ध हो गया हूँ, लेकिन ये जो फियर और ये शेम वाले जो भाव हैं, जो असुरक्षा के भाव हैं, ये लोअर वाइब्रेशन से ही मैंने योग करना शुरू किया था। मैं भी ऐसे ही डिप्रेशन में था, लेकिन जब मैंने खासकर आसनों का अभ्यास मैं करता था, सालों साल मैंने आसन भी किए हैं, लेकिन जब ये मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, जब मैंने प्राणायाम का अभ्यास शुरू किया, जब मैंने खासकर मुद्राओं का अभ्यास शुरू किया, मुद्रा जिसमें बंद लगाते हैं हम, तब मुझे मेरी चेतना में परिवर्तन महसूस हुआ। तब जो फियर था, भय था, जहाँ मुझे लगता था कि सब मेरे दुश्मन हैं, वो भाव मेरा ख़त्म हो गया। वहाँ मैत्री भाव मेरे अंदर पैदा हुआ। और ये चीज़ें धीरे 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 ये स्वीकार भाव और ये मैंने अपने अंदर परिवर्तन महसूस किया है। और एक अच्छे लेवल तक मैं योग का अभ्यास करते करते पहुँच पाया हूँ। तो जब मैं पहुँच पाया हूँ तो मैं अपने आप को सबसे सबसे ज़्यादा डिप्रेशन में समझता हूँ कि मैं जितने तनाव में रहा हूँ उतने आप सब तनाव में नहीं हैं। उस तनाव से जब मैं निकल सकता हूँ तो आप सब भी निकल सकते हैं। तो ये चेतना का विकास और ये आपके पांच शरीर का कॉन्सेप्ट है। उसके बाद हम आते हैं इसमें प्रैक्टिस क्या-क्या किया जाता है। सबसे पहले इसमें प्रैक्टिस किया जाता है आसन। आसन अभ्यास किए जाते हैं, योगासन, और आसनों में भी होल्डिंग। इसमें कोई सूक्ष्म व्यायाम नहीं है। इसमें सूर्य नमस्कार है, वो भी मंत्र के साथ है। मंत्र थोड़े से डिफरेंट हैं, बीज मंत्र कनेक्ट करके हैं उसके साथ। नॉर्मली हम जो ओम मित्राय नमः वो मंत्र भी हैं, लेकिन उनके साथ बीज मंत्र भी हैं। प्राण, प्राणायाम के साथ है सूर्य नमस्कार भी, और आसन है होल्डिंग, कम से कम दो दो तीन तीन चार चार मिनट तक होल्डिंग है। शुरुआत हम एक मिनट से करते हैं, धीरे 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 पहले आसन होना शुरू होगा। आसन होगा तो उसमें प्राणायाम ऐड करेंगे, फिर उसमें मंत्र ऐड करेंगे, फिर उसमें कॉन्शियस रहना यानी अलर्ट रहना, रहने की सेल्फ ऑब्जर्वेशन की प्रैक्टिस करेंगे। तो ऐसे लॉन्ग होल्डिंग आसनों की है। प्राणायाम जो है नाड़ी शोधन भी है, कपालभाति भी है, ये शुद्धि क्रियाएं हैं। उसके अलावा इसके जो पांच प्राणायाम हैं वो अलग हैं। उन पांच प्राणायाम में अपने अपान, अपान वायु, समान वायु, प्राण वायु, उदान और व्यान वायु को एक्टिवेट करने के तरीके बताए गए हैं। उनका अभ्यास थोड़ा अलग तरीके से किया जाता है, नॉर्मली उनको प्रैक्टिस नहीं किया जाता।
पहले कपालभाति नाड़ी शोधन भी किए जाते हैं, लेकिन वो पांच प्राणायाम इसके अलग हैं। उसके अलावा मंत्र प्रैक्टिस किए जाते हैं। मंत्र में चक्र मंत्र हैं, मंत्र में बीज मंत्र हैं, चक्रा का प्योरिफिकेशन मंत्र है, चक्रा का जो सात चक्र हैं उनके लिए क्लींजिंग प्योरिफिकेशन मंत्र है, एक्टिवेशन मंत्र है और रिलैक्सेशन मंत्र है। हर चक्र के तीन मंत्र हैं, प्योरिफिकेशन, रिलैक्सेशन और एक्टिवेशन। पहले हम प्योरीफाई करते हैं अपने चक्रों को। जो जो हम समझते हैं कि चक्र एकदम से एक्टिवेट हो जाएंगे, ऐसे नहीं होंगे। पहले प्योर होंगे आपके चक्र, फिर वो रिलैक्स होंगे, फिर वो एक्टिवेट होंगे। रिलैक्स का मतलब आप संतुलन भी कह सकते हो, बैलेंसिंग वाली जो स्टेट स्टेज आती है हर चक्र के ऊपर, यही होगा। उसके बाद हम meditation का अभ्यास करते हैं। meditation में हम डिवाइन मदर एनर्जी से कनेक्ट होने की कोशिश करते हैं। जो उसके भी मंत्र हैं अलग से, मंत्र के द्वारा हम जो हीलिंग लाइट है उसको इनवाइट करते हैं अपने अंदर और उसको खुद में उसका आह्वान करना सीखते हैं, अपने चक्रों में, अपने पांचों कोष में उसको कैसे फैलाना है, दूसरों के साथ उसको कैसे शेयर करना है, वो चीज़ सीखते हैं। उसके बाद हम रिलैक्सेशन सीखते हैं। रिलैक्सेशन में योग निद्रा सिखाई जाती है स्टेप बाय स्टेप। एक योग निद्रा हम वो प्रैक्टिस करते हैं जो हम अपने पैर से सिर तक अपने ध्यान को घुमाते हैं, वो योग निद्रा और इसकी योग निद्रा थोड़ी डिफरेंट है। यहाँ पंचकोश के हिसाब से योग निद्रा प्रैक्टिस की जाती है। पहले आप अपनी फिजिकल बॉडी को रिलैक्स करना सीखते हो, फिर आप अपने दूसरे शरीर को रिलैक्स करना सीखते हो, और उनके लिए दो दो तीन तीन विधियाँ हैं कि किस विधि के द्वारा आपका प्राण शरीर रिलैक्स होगा, किस विधि के द्वारा आपका मेंटल बॉडी आपकी रिलैक्स होगी, किस विधि के द्वारा आपकी साइकिक बॉडी रिलैक्स होगी। तो ये रिलैक्सेशन का अभ्यास उसमें किया जाता है। ये सारी प्रैक्टिसेस की जाती हैं। इसके अलावा जो पंच तत्व की जो साधना है उनको भी संतुलित करने के लिए पंच तत्वों के भी मंत्र हैं। मंत्रों की चैंटिंग की जाती है। कोई मंत्र वैसे मंत्र नहीं है कि आप ये जप लो ठीक हो जाओगे, चैंट किया जाता है उनको प्रॉपर वाइब्रेशन के द्वारा कि इन उनकी वाइब्रेशन जब किसी मंत्र की वाइब्रेशन आपके अंदर कैसे काम करती है, उसकी इंटरनल चैंटिंग, उसकी एक्सटर्नल चैंटिंग करनी है। अब आपने बोला ओम, इसकी साउंड कहाँ गई? बाहर गई। फिर मैंने बोला इसकी साउंड अंदर गई। ऐसे मंत्र चैंट करने के कई सारे तरीके हैं, वो हम सीखते हैं। yoga पोजेस।
फिर कई लोगों को ये भी कन्फ्यूजन होगी कि हमसे पता नहीं ये चीज़ हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी। ये जो आसनों का जो लेवल है, ये लेवल रहेगा, जो बेसिक आसन है। ये जो आसन इसमें दिखाए हुए हैं ये कुछ नॉर्मल सिलेबस के ही आसन हैं। आसनों की सीरीज है इसमें, चक्रा का सेट अलग है, बैक का सेट अलग है, ऐसे चार पांच सेट हैं कि जब जिसको जिस चीज़ की ज़्यादा रिक्वायरमेंट है वो प्रैक्टिस कर सकता है। अब हर कोई डेढ़ दो घंटा हर रोज़ नहीं प्रैक्टिस कर पाएगा, तो आप सिर्फ सात चक्रों पर की हीलिंग पर काम कर रहे हैं तो आप सिर्फ सात चक्रों वाले आसन करो, जो सात आसन है वही करो, उन्हीं को प्राणायाम के साथ, उन्हीं को ध्यान के साथ आप करो। जैसे हम सेल्फ हीलिंग में हमने सीखा था ट्वेंटी फोर पॉइंट्स की हीलिंग करना, तो ऐसे समझ लीजिए ऐसे हर पार्ट के लिए आसन दिए गए हैं। अब जहां आपको रिक्वायरमेंट है उसी हिसाब से आप धीरे धीरे अभ्यास बढ़ा के प्रैक्टिस कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा ये वॉरियर टू है, उष्ट्रासन है, ये इसी प्रकार के आसन हैं, कोई ज़्यादा डिफिकल्ट आसन नहीं है। ना कहीं सिर के बल खड़ा होना है, ना कहीं एक एक नहीं, ना कहीं हाथों पर खड़ा होना, हर कोई कर सकता है। और इनके भी मॉडिफिकेशन है, इनकी मॉडिफिकेशन है, हर आसन की मॉडिफिकेशन है। जैसे मान लीजिए आपसे जो वीरभद्र आसन नहीं हो रहा है तो आप ये पीछे का घुटना रख के कर सकते हैं। पिल्लोज़ के थ्रू, आप बेल्ट्स के थ्रू या मॉडिफिकेशन आप प्रैक्टिस कर सकते हैं अगर आपको बैक पेन, नी पेन या कोई फिजिकल प्रॉब्लम है तो। उसके बाद हम देखते हैं कि कौन कर सकता है इस योग को, किसको करना चाहिए। हर उस इंसान को करना चाहिए जिसको सेल्फ इम्प्रूवमेंट वर्ड का मतलब पता है, जिसको पता है कि सेल्फ इम्प्रूवमेंट नाम की कोई चीज़ होती है और जो हम हैं वही हम नहीं हैं। हम कुछ हो भी सकते हैं, कुछ ऊपर भी जा सकते हैं, हम नीचे भी जा सकते हैं, हम आज से ज़्यादा बीमार भी हो सकते हैं, आज से ज़्यादा तनाव में भी हो सकते हैं और आज से ज़्यादा कल हम शांत भी हो सकते हैं। जिसको सेल्फ इम्प्रूवमेंट का पता है उसके लिए बेस्ट टूल प्रोवाइड करता है Transformational Yoga. एक सेल्फ इम्प्रूवमेंट की किताबें पढ़ लेना है, वो भी एक सेल्फ इम्प्रूवमेंट का पार्ट है कि आपने कोई किताब पढ़ी, आपको motivation आ गया, लेकिन वो टूल नहीं है। वो विचार के स्तर पर आपने परिवर्तन किया, लेकिन वो हार्डवेयर में कोई चेंज नहीं हो पाएगा उससे, उससे आपके शरीर में कोई परिवर्तन नहीं हो पाएगा। ठीक है, आपके विचार पॉजिटिव हो जाएंगे, आप motivation में जीना शुरू कर देंगे, चीज़ों को थोड़ा सा पॉजिटिवली देखना शुरू कर देंगे, लेकिन फिर किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में पड़ेंगे, फिर एकदम से आप जहाँ से शुरू किया था वहीं पर पहुँच जाएंगे। क्यों? क्योंकि हार्डवेयर में चेंजेस नहीं हुए। वहाँ आपने कोई प्राणायाम नहीं किया, वहाँ कोई प्राण साधना नहीं की, वहाँ कोई आपने आसनों का अभ्यास नहीं किया।
तो पांचों लेयर की इम्पोर्टेंस को समझ के पांचों लेयर पर स्टेप बाय स्टेप काम करना है, तो उसके लिए यह अभ्यास उपयुक्त है। आप खुद से भी कर सकते हैं, खुद से भी आप साधना कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि Transformational Yoga ही है, आप खुद से भी आसन अभ्यास कर सकते हैं, आप excercise कर सकते हैं, अपने डाइट कंट्रोल, अपनी नींद, सब चीज़ों को कर सकते हैं। लेकिन क्या होता है कि एक सिलेबस जब बना हुआ होता है, जब सालों के एक, जब मास्टर्स ने एक सिलेबस बनाया है, जैसे रेकी साधना है, ऊर्जा की साधनाएं हैं, हम खुद भी कर सकते हैं, लेकिन एक सिलेबस बना है, एक मैनुअल हमारे पास है कि इस चीज़ के लिए ये करना है, एक स्टेप बाय स्टेप सिस्टम है। पढ़ाई बिना स्कूल में जाए भी हो सकती है, बहुत सारे लोगों ने की भी है, थोड़ी घर पे बेसिक पढ़ाई करने के बाद खुद से पढ़े हैं वो, लेकिन वो प्रतिभावान व्यक्तियों की का काम है, वो हर कोई नहीं कर सकता। हर किसी को क्लास बाय क्लास बुक्स बतानी पड़ती है कि आज ये चैप्टर पढ़ना है, आज ये चैप्टर पढ़ना है। तो एक स्टेप बाय स्टेप गाइड है तो आपके लिए आसान रह जाती है, यात्रा जो है वो छोटी हो जाती है। जैसे दिल्ली से किसी को मुंबई जाना हो तो खोजते खोजते जा सकता है, अगर वो चलना शुरू करे, कभी ना कभी ज़रूर पहुंच जाएगा। लेकिन अगर उसके हाथ में एक मैप दे दिया जाए तो वो बहुत आसानी से पहुंच जाएगा, और उसको ये भी बता दिया जाए कि यहाँ से इतने बजे ट्रेन चलती है, तो उसके लिए और आसान हो जाएगा। वो पूरी यात्रा एक दो दिन में ही पूरी हो जाएगी। अगर वैसे ही छोड़ दिया जाए और उंगली कर दी जाए कि वो मुंबई है, ये दिल्ली है, अब यहाँ से चल के जाओ, तो बहुत मुश्किल काम हो जाएगा वो। तो स्टेप बाय स्टेप गाइड और एक कोर्स के थ्रू चलना ज़्यादा आसान काम रहता है। इसके लिए आपको रिक्वायरमेंट क्या-क्या चाहिए इन सात दिनों में, और ये सात दिन इसमें से कुछ चीज़ें आपको बाद में भी चाहिए अगर आप अभ्यास करेंगे तो। एक पीसफुल एनवायरनमेंट आपको चाहिए, क्योंकि भागदौड़ में नहीं होने वाली चीज़। अगर आपको लगता है कि आपके घर में ऐसा एनवायरनमेंट नहीं है, आप योग नहीं कर सकेंगे, तो उससे अच्छा आप ना ही सीखो तो ज़्यादा बढ़िया है। आपके पास जब समय हो तभी आप सीखें, क्योंकि क्या होगा कि भीड़ भाड़ में बहुत सारा आसपास बहुत ज़्यादा शोर है, या कुछ बीच में आप कुछ खाना बना के आ रहे हैं, कोई बच्चा रो रहा है, तो फिर आप योग को ना ही करें। जब आप अकेले हों तब कर लें, जब आपके लिए उपयुक्त समय हो आपके जीवन का, जब आपको लगे कि हाँ अब आप ठीक हो गए, इस टाइम पर इन चीज़ों से मुक्त हो गए, तब आप करें। मेरी सलाह ये है। नहीं तो क्या होगा, आपको एक वहम भी पैदा हो जाएगा कि हाँ मैंने किया, और वो इफेक्ट आप फील भी नहीं कर पाएंगे। बीच बीच में आप भाग भाग के जा रहे हैं, कभी कुछ और काम कर रहे हैं, कुछ घर के काम कर रहे हैं, तो उसका फ़ायदा नहीं है। वो एक इन्फॉर्मेशन इकट्ठा हो जाएगी आपके ब्रेन में, उससे अच्छा तो आप ना ही करो, या फिर आप करो देख लो क्लास के दौरान, उसकी रिकॉर्डिंग आप मुझसे ले लो, और जब आपके पास सुबह जल्दी उठ के आप अर्ली, आपको लगता है घर में माहौल नहीं है, तो आप सुबह पाँच बजे उठ के करो, एक डेढ़ घंटा जो भी मैंने सिखाया है क्लास में उसको आप अलग से प्रैक्टिस करो। फिर उसको भीड़ भाड़ के एनवायरनमेंट में मैं सजेस्ट नहीं करता। पीसफुल एनवायरनमेंट चाहिए आपको, डेढ़ दो घंटे का टाइम चाहिए आपको। टाइम नहीं होगा तो आप ज्वाइन नहीं करेंगे, अगर टाइम नहीं है तो रिकॉर्डिंग लेके आप बाद में प्रैक्टिस कर सकते हैं। कई लोग ऐसे होंगे कि जो प्रैक्टिस अभी इस टाइम नहीं सूटेबल है उनके लिए, खाने की वजह से या घर की वजह से, बहुत सारी चीज़ें होती हैं लोगों के जीवन में, तो उस टाइम आप रिकॉर्डिंग का लिंक मैं सबको दूंगा, तो उससे आप अपना अलग से प्रैक्टिस समझ लें, लेकिन करें अलग से। स्ट्रॉन्ग विल तो चाहिएगी, इसके बिना तो बिना किसी वजह के, अगर आपके माइंड में कोई भी वजह नहीं है किसी भी काम को आप लंबे समय तक नहीं करेंगे। हो सकता है मेरे कहने, मेरे समझाने की वजह से एक दो दिन आप कर लें, हो सकता है कोर्स ज्वाइन कर लें, तो फिर वन वीक बाद आप छोड़ देंगे। खुद का जो वाई है, क्यों मुझे ये काम करना है, ये क्लियर नहीं हुआ तो आप किसी भी काम को लंबे समय तक नहीं कर पाएंगे। आप अपने जीवन में कभी नोट करो, अगर आपने कुछ किया है अच्छा, अगर आपको क्लियर नहीं है क्यों करना है, तो आप ज़्यादा दिन नहीं करेंगे उसको। ज़्यादातर लोग तीन दिन करते हैं, ज़्यादातर लोग एक ही एक दिन ही करते हैं शौक शौक में किसी चीज़ को, फिर फिर भी, भी तीन दिन भी कर सकते हैं, वन वीक कर लेंगे, वन वीक से ज़्यादा कोई नहीं करेगा। अगर वन वीक से ज़्यादा कर रहा है तो मतलब उसको सी, वो सीरियस है, वो ट्वेंटी वन डेज तक जाएगा और वो हॉबी क्रिएट करेगा और वो अपने माइंड को चेंज कर पाएगा। सेल्फ इम्प्रूवमेंट जो है वो एक ऐसा टॉपिक है जहाँ पर सबसे कम कंपटीशन है, क्योंकि वहाँ पर मेहनत लगती है, वहाँ तपस्या लगती है, वहाँ कोई आशीर्वाद से काम चलने वाला नहीं है, वहाँ एक कॉन्शियस एफर्ट लगता है आपका, वहाँ तनाव पैदा होता है, वहाँ गर्मी लगेगी आपको जब अभ्यास करेंगे तो ठंड ठंड में ठंड भी लगेगी, सुबह जल्दी भी उठना पड़ सकता है। तपस्या है, योग एक तप है, और वो तप तभी आप कर पाएंगे जब आपका वाई क्लियर होगा कि क्यों मुझे करना है। अगर आपके पास कोई जेन्युइन रीजन नहीं है, कोई आपको खास दुख भी नहीं है, कोई खास तनाव भी नहीं है, और खास छोटी मोटी बीमारियां हैं नॉर्मल, कोई बड़ी बीमारी भी नहीं है, तो 99% चांस यही है कि आप करोगे नहीं, सिर्फ सुनोगे और छोड़ दोगे। तो अपने वाई को क्लियर करना है, एक स्ट्रॉन्ग विल बनानी है, क्यों करना है उसके बारे में समझो, पढ़ो, सीखो, खुद को मोटिवेट करो और फिर उसका अभ्यास करो। एक इंटरनेट कनेक्शन हमें चाहिएगा, क्योंकि यहाँ पर हम ऑनलाइन कर रहे हैं। इस ऑनलाइन का फ़ायदा भी है और नुकसान भी है। नुकसान ये है कि जितना हम ऑफलाइन सीख सकते हैं, जितना अच्छे से, उतना अच्छे से हम ऑनलाइन नहीं सीख सकते। लेकिन फ़ायदा ये है कि अगर मैं ऑफलाइन इस इसको रख भी देता, मैं जहाँ पर हूँ यहीं पर रख देता, तो आप सब आ भी नहीं पाते, ये भी एक नुकसान हो जाता और आप नहीं कर पाते उस चीज़ को।
एक लिमिटेड हो जाती है एक चीज़, सिर्फ उसी एरिया के या उसी सिटी के लोग आ पाते हैं। अब सात दिन के लिए कहाँ आ पाते हैं? अब यहाँ पर हम अब किसी भी शहर में हैं तो वहाँ से सीख पा रहे हैं, तो फ़ायदा भी है नुकसान भी है। आसन करेक्शन में ही नुकसान है। वो आप अगर आपको लगता है कि आपसे आसन नहीं हो पा रहे हैं तो आप वीडियो कॉल के द्वारा या अपनी पिक्चर क्लिक करवा करके कि मेरे आसनों को चेक करो, तो आप मेरे से कॉन्टैक्ट करके उस चीज़ को करेक्ट कर सकते हैं। और उसके अलावा भी जो नॉर्मल मेरे रेगुलर क्लासेस चलती हैं उनमें भी आप अपने आसन चेक करने के लिए कभी-कभी ज्वाइन करके कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मेरी पूरी सपोर्ट रहेगी। उसके अलावा हमें ईयरफोन चाहिएगा, मोबाइल चाहिएगा। अगर आपके पास लैपटॉप है, स्क्रीन बड़ी है और आप अपने स्मार्ट टीवी में चला पा रहे हैं उस चीज़ को, जूम मीटिंग को, या उसके प्रोजेक्ट कर पा रहे हैं, या बड़े लैपटॉप में बड़ी स्क्रीन जितनी होगी उतना ज़्यादा अच्छा है। ईयरफोन्स आपको चाहिएंगे, ईयरफोन चाहिएंगे या फिर ब्लूटूथ वाले, ब्लूटूथ स्पीकर चाहिएगा, क्योंकि जो नॉर्मल जो हमारे ईयरफोन्स रहते हैं वायर वाले या फिर नॉर्मल स्पीकर जो रहता है उसमें आप इंफॉर्मेशन नहीं ले पाएंगे। अभी भी अगर आपने ईयरफोन नहीं लगाए हैं तो आप मेरी सारी बातें नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि बाहर की भी आवाज़ें हैं, अभी कंसंट्रेशन का लेवल इतना गहरा नहीं है। तो स्पीकर या तो ब्लूटूथ स्पीकर से कनेक्ट करें अपने मोबाइल को, या फिर आप वायरलेस ईयरफोन लगा के उसको करें, और अगर सिर्फ सुन रहे हैं तो वायर वाले ईयरफोन भी चल सकते हैं। ये भी एक रिक्वायरमेंट है, वैसे योग में नहीं है, लेकिन आज के दिन अगर योग लिखा जाता तो ये भी चीज़ें ग्रंथ में ही लिखी होती कि इंटरनेट चाहिए आपको। ये भी डेली रूटीन की चीज़, ये भी अभ्यास में साधक तत्व हैं। ये बाधक भी हो सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल ये साधक हैं। आपको एक yoga मैट चाहिएगा और एक स्पेस अपने आसपास आपको अपने थोड़ा सा सिक्स बाई सिक्स का स्पेस आप बना के चलो, क्योंकि कुछ आसन ऐसे हैं जिसमें पैर साइड में लेके जाना होगा। तो ऐसा समझ लीजिए तीन yoga मैट आपके बीच हैं, छः बाई छः का एक स्पेस आप अपने घर में, अपने रूम में कहीं भी बनाएं तो वहाँ पर आप अभ्यास को कर पाएंगे। कंजेस्टेड जगह है, अगर सिर्फ एक मैट बिछ रहा है तो साइड वाले आसन जो लेट के हम मरकट आसन वाली जो सीरीज है वो नहीं कर पाएंगे, करेंगे तो ढंग से नहीं होगा, अलाइनमेंट उसमें ठीक नहीं होगा, थोड़ी इंजरी होने के चांसेस हो सकते हैं, आप गिर सकते हो। थोड़ा खुला, खुली जगह आपको बनानी पड़ेगी, खुली खिड़की हो, थोड़ी हवा बाहर की आए, ऐसा एनवायरनमेंट आपको क्रिएट करना पड़ेगा। उसके बाद मेरी तरफ से क्या सपोर्ट आपको मिलेगी, मेरी तरफ से जो क्लास हम करेंगे उसमें तो मैं सिखाऊंगा ही, समझाऊंगा ही, उसमें तो मैं सारी चीज़ें करूंगा ही। उसके अलावा आपको रिकॉर्डिंग का लिंक मिल जाएगा ताकि आप उस चीज़ को दो बार तीन बार देख के कंफर्म कर सकें, और वो रिकॉर्डिंग का लिंक रहेगा कम से कम एक महीने तक चलेगा। वो महीने बाद वो डिलीट हो जाता है क्योंकि मेरे को और ज़्यादा रिकॉर्डिंग भी करनी पड़ती है और उसमें लिमिटेड ही स्पेस क्लाउड पर मिलता है जूम में। लेकिन इसको आप इस लिंक से आप डाउनलोड करना चाहें अपनी रिकॉर्डिंग को डाउनलोड करके रख सकते हैं, एक महीने तक ये रहेगा। उसको कितनी बार आप दस बार देखें, बीस बार देखें, रिकॉर्डिंग का लिंक मैं आपको दे दूंगा। पीडीएफ मैनुअल दे दूंगा। पीडीएफ मैनुअल जो है Transformational Yoga का जो मेरे पास है वो इंग्लिश में है, वो इंग्लिश में है मैनुअल। उसको hindi में कन्वर्ट करने की मैं कोशिश करूँगा जिनको समझ में नहीं आती इंग्लिश, अगर हो पाया तो ठीक है, नहीं तो उसमें से आप मोस्टली चीज़ें समझ में आ जाएंगी, कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। कॉल और व्हाट्सएप पर सपोर्ट मेरी हमेशा रहेगी, वो उनके लिए भी है जो आज कोर्स कर रहे हैं और उनके लिए भी हमेशा रहती है जो कोर्स नहीं कर रहे हैं या मेरे से सिंपल सिर्फ बातचीत के द्वारा ही जुड़े हुए हैं। सर्टिफिकेट हम योग परिवार सोसाइटी का आपको देंगे कि आपने कोर्स कंप्लीट किया है इस चीज़ के लिए। ये Transformational Yoga का मैनुअल है, ये ये मैंने 2015 में सीखा था। इस ये इतना ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी आपको सिर्फ खुद के लिए सीखना है। तो इसका जो जो टू हंड्रेड आवर वाला जो है वो मैं आपको दे दूँगा। तो आप अगर yoga teacher हैं तो आपकी आपको काफ़ी मदद होगी, काफ़ी कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होंगे, समझ में आएंगे। इतना इतने बड़े की आपको ज़रूरत नहीं है, इसमें बहुत ज़्यादा डीप है। लक्ष्मी जी कह रहे हैं कि ईगो भी होता है सर, मैं परफेक्ट हूँ। ये लक्ष्मी जी, ईगो ही के कारण ही हम यहाँ पर हैं। इस पृथ्वी पर हमारा विचरण करने का कारण ईगो ही है। बिना ईगो के तो हम बन ही नहीं सकते। ईगोलेसनेस जो है वो बहुत ज़्यादा हायर लेवल की स्टेज है और उसके बाद तो निर्वाण ही हो जाता है। तो ईगो तो ज़रूरी है, लेकिन अहंकार जो ईगो जो है उसके भी लेवल हैं बहुत सारे, किस स्तर तक आप कर रहे हैं।
सर टाइमिंग क्या होगी सर इसकी?
टाइमिंग रहेगी साढ़े सात से साढ़े नौ तक इवनिंग में, इसी टाइम पर।
सर मैं करना तो चाहती हूँ पर मेरा बैच चलता है सर सेम टाइम में सात से साढ़े नौ नेट जेआरएफ के बच्चों का।
जी बिल्कुल बिल्कुल हो सकता है, तो आप रिकॉर्डिंग से भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, जैसे आपको कंफर्टेबल लगे। समय तो आपको निकालना पड़ेगा, है ना।
ये सर ये ये वाली अ, कितने दिन का कोर्स है सर ये वाला?
सात दिन का है सिर्फ,
कितने का?
सेवन डेज का, सेवन डेज का।
सेवन।
ये सारी चीज़ें इसमें हम सीखने वाले हैं। ये मैं
सर आपने टेंटेटिव डेट क्या रखा है इसका?
हाँ जी,
टेंटेटिव डेट क्या है आपका इसका कराने का डेट?
कल से शुरू है ये, कल से शुरू है,
ये टाइम में सर वो लाइव ज्यादा अच्छा लगता है।
कल से शुरू है। और देखिए क्या है, थोड़ा सा आप, आपकी इच्छा होनी ज़रूरी है। ऐसे तो मैं इसको यूट्यूब पे भी चला सकता हूँ, लेकिन वो बहुत ज़्यादा चीज़ें ना कैजुअल हो जाती हैं, लोग अनसीरियस हो जाते हैं उस चीज़ के लिए।
हम्म हम्म। एग्जैक्टली सर, फ्री वाली चीज को लोग वैल्यू नहीं देते।
फ्री वाली चीज़ तो फ्री वाली होती है, फिर वो मतलब वो सिर्फ हमारी ही नहीं, वो जो शिक्षा या जो एजुकेशन, जो विद्या हम सीख रहे हैं उसका भी अपमान हो जाता है।
बिल्कुल सर।
तो इसलिए हमें थोड़ी सी, थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। और एटलीस्ट इतना दो घंटे का अगर आप समय नहीं निकाल पा रहे और सात दिन के लिए नहीं निकाल पाए तो फिर आप नहीं करें तो
जैसे मेरा ना बैच है ना अ, मार्च में चल रहा है।
नहीं, नहीं आपके लिए नहीं कह रहा, कह रहा हाँ,
मैं तो बहुत बहुत ही इंटरेस्टेड हूँ सर ये करने में, लेकिन मेरा टाइमिंग क्लास करा मार्च से मेरा बैच चल रहा है और अब जुलाई में एग्जाम्स होने हैं तो बस लास्ट लास्ट ही कोर्स चल रहा है, तो नहीं होगा तो नेक्स्ट वाले में ट्राई करूंगी सर, सात से नौ, ये तो साढ़े सात से साढ़े नौ।
हाँ, जी जी कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप देख लीजिएगा।
सर अपना प्रैक्टिकल और थियरी दोनों रहेगा।
अभी बोलने का सबको मैं मौका दूंगा, अभी रुको, अभी अभी बीच में मत वो करो, अभी इस चीज़ को हम क्लियर कर लेते हैं, फिर हम बातचीत ही करेंगे, ठीक है। फिर साढ़े नौ तक हम बातचीत ही करेंगे। ये सारी चीज़ें हम इसमें सीखने वाले हैं। ये एक छोटा सा सिलेबस सात दिन का बनाया हुआ है, क्योंकि उतने सिलेबस को, पूरे सिलेबस को सात दिन में सिखाना ज़रूरी नहीं, मतलब पॉसिबल ही नहीं है। पॉसिबल इतना हो पाएगा कि आप खुद प्रैक्टिस कर सको और अगर आप yoga teacher हो तो दूसरों को प्रैक्टिस करा सको। यही मेरा मेन उद्देश्य है। उस पूरी किताब को समझना तो सात दिन में पॉसिबल नहीं है। फुल प्रैक्टिस हम सीखने वाले हैं। एक कई बार थोड़ा समय होता तो चक्रा प्रैक्टिस आप सिर्फ कर सकते हैं, जैसे सेल्फ हीलिंग में हमने सीखी थी, एक फुल प्रैक्टिस थी जो 24 पॉइंट्स की थी, डेढ़ घंटा जिसमें लगता था। लेकिन कभी-कभी अगर हम नहीं कर पा रहे हैं डेढ़ घंटे वाली प्रैक्टिस, तो हम सिर्फ आधा घंटा में भी, आधे घंटे में भी वो सारा अभ्यास संक्षिप्त रूप में कर सकते हैं। ये चक्रा प्रैक्टिस, आसनों के सेट मैंने आपको बताए हैं, तीन चार सेट हैं, उनको हम अलग अलग तरीके से, अगर आपको बैक पेन है तो आप बैक पेन वाले कर सकते हैं। अगर आप fitness वाला थोड़ा सा आपको पसंद है कि थोड़ी स्ट्रेंथ बढ़े तो स्ट्रेंथ वाली सीरीज है वो प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। उसमें तीन चार सिलेबस हैं आसनों के। और अगर आपको लगता है सारे हर रोज़ करने हैं, डेढ़ दो घंटा दे सकते हो, तो सारे भी हर रोज़ भी कर सकते हो। जॉइंट क्लीनिंग के लिए प्राणायाम का ही अभ्यास है हमारा, और छोटी मोटी एक्सरसाइजेज हैं, कुछ कुछ लाइट excercise हैं, लेकिन बिल्कुल प्रॉपर सारे सूक्ष्म व्यायाम नहीं हैं। पंच प्राणा पांच विधियां हैं पांचों प्राण को एक्टिवेट करने के लिए। प्राणायाम सेट में वो पांच प्राणायाम भी आ गए, उसमें नाड़ी शोधन, कपालभाति और भ्रामरी, कई सारे प्राणायाम हैं वो भी आ गए। चक्रा रिलैक्सेशन ये सारा मैंने आपको बता दिया। योग निद्रा का आर्ट हम सीखने वाले हैं, meditation सीखने वाले हैं, और ऊर्जा का यानी हीलिंग एनर्जी को का आह्वान करने के लिए भी सीखने वाले हैं। ये थ्योरेटिकल में हम ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। एंडोक्राइन सिस्टम के ऊपर अगर आप फिजिकल कॉन्सेप्ट को ज़्यादा मानते हैं तो एंडोक्राइन सिस्टम के ऊपर आपका Transformational Yoga काम करता है। मेन ये है आपका हार्मोनल सिस्टम पर ये काम करेगा। जैसे अष्टांग या yoga या पावर yoga जो है वो आपका काम करता है आपकी मस, मस्कुलर सिस्टम के ऊपर, मसल्स के ऊपर। लेकिन Transformational Yoga जो काम करेगा वो आपके एंडोक्राइन सिस्टम के ऊपर, आपके थायराइड ग्लैंड, आपके पिट्यूटरी पीनियल ग्लैंड, आपके थाइमस ग्लैंड, आपके पैनक्रियाज, आपकी एंडोक्राइन जो ग्रंथियां हैं उनके ऊपर काम करेगा। और आसन जो है वो मसल्स पर भी काम करते हैं, लेकिन नॉर्मली जो सेवन चक्रा और सात चक्रों का कॉन्सेप्ट और एंडोक्राइन सिस्टम का जो कॉन्सेप्ट है वो एक जैसा ही है। मतलब जहाँ जहाँ चक्र बताएं वहाँ वहाँ एक एक ग्रंथि भी है, हार्मोनल सिस्टम हमारा, तो उसके ऊपर ये काम करता है। अभी मैं आपको सबको माइक उसकी वो दे रहा हूँ। आपका जो भी डाउट या क्वेश्चन है इससे रिलेटेड, इससे रिलेटेड मतलब कोर्स से रिलेटेड आप कुछ भी पूछ सकते हैं। कोई भी फालतू की चीज़ें ना पूछना, क्योंकि उसमें फिर बहुत समय लग जाएगा। आपको अगर कुछ इसमें से समझ में नहीं आया या इससे कुछ रिलेटेड कुछ इंक्वायरी है तो आप पूछ ही लीजिए। एक एक कर।
सर मैं मैं पूछूं तो नमस्कार सर।
जी सरिता जी, नमस्ते जी।
सर मेरा क्वेश्चन ये है कि ये पहला क्वेश्चन ये है कि जो हमने इससे पहले courses किए हैं सेल्फ हीलिंग, रेकी, उसमें और इसमें किस तरह का डिफरेंस मतलब हो सकता है, मतलब थोड़े ब्रीफ में अगर आप बता दें तो।
हम्म इसमें फिजिकल जुड़ा हुआ है, इसमें फिजिकल excercise जुड़ी हुई है। उसमें मैंने आपको बताया था आपके आहार के बारे में, आपके बाकी इंटरनल बताया था सब कुछ। excercise मैंने आपको नहीं बताई थी। इसमें आसनों के द्वारा हीलिंग प्रोसेस है, वही अफर्मेशंस, वही माइंडफुलनेस, वही चीज़ें हैं। उसमें एक फिजिकल मतलब भौतिक पहलू एक जुड़ गया है बस आसनों वाला, बाकी वही चीज़ है।
वही इफेक्ट इसमें भी क्रिएट होगा सेल्फ हीलिंग का। उसमें 24 पॉइंट थे तो यहाँ पर वो सारे आसन हैं। वहाँ पर हम हाथ रखते थे तो यहाँ हम कोई आसन होल्ड करेंगे। वहाँ हार्ट चक्र को बैलेंस करना था तो हमें हम हाथ रख के कुछ अफर्मेशन, कुछ मंत्रा चैंटिंग कर रहे थे, ऊर्जा को का प्रवाह बढ़ा रहे थे, और को क्लीन कर रहे थे। यहाँ पर हम उष्ट्र आसन के थ्रू करेंगे या किसी और आसन के थ्रू करेंगे उसी पॉइंट को ठीक करने के लिए। यहाँ वहाँ पर हम सात चक्रों के मंत्र कर रहे थे, यहाँ पर हम प्राणायाम करेंगे, कुंभक लगाएंगे, उनसे रिलेटेड आसन करेंगे। सिर्फ आसन इसमें जुड़ गए हैं।
अच्छा, और सर जो दूसरा क्वेश्चन है वो ये है सर कि अभी आप जब करवा रहे हैं सर, जैसे मैंने मैं मैं बता रही हूँ, मेरा ऑन एंड मतलब मुझे लगता है ये काफी लोग का चैलेंज होगा, ऑन एंड ऑफ होता है सर।
हम्म।
मतलब अभी आप करा रहे हैं, हफ्ता भर हम प्रैक्टिस करते हैं, बहुत पुश करते हो, रूटीन बहुत डिस्टर्ब हो जाता है, तो बाद में सेल्फ प्रैक्टिस जो सेल्फ डिसिप्लिन जो होता है ना, वो चैलेंजिंग पार्ट है, वो बहुत ज्यादा है सर। उसके लिए कैसे मतलब how to continue with that, बहुत डिस्टर्बिंग हो जाता है उससे।
जी,
हम्म।
उसके लिए हम ये कर सकते हैं कि जो प्रैक्टिस है, अगर आपको लगता है आप खुद कर पा रहे हैं तो ठीक है, नहीं कर पा रहे हैं तो एक पर्टिकुलर टाइम, मान लो पाँच लोग दस लोग जितना भी करना चाहें उनका हम एक ग्रुप बना सकते हैं और उसको मैं प्रैक्टिस करवा सकता हूँ। एक मिनट, आपकी आवाज़ चली गई कहीं से।
हाँ नहीं सर, मैंने म्यूट कर लिया था क्योंकि मैं आपको सुन रही थी। हाँ सर, ये ये एक चीज हो सकती है sir, this will be appreciated a lot sir, क्योंकि वो बहुत जरूरी है अ, करना। नहीं तो सर आई हैव ट्राइड, मैं अपना बात कर रही हूँ सर, मैं मैंने पूरा ट्वेंटी फोर डेज का सेल्फ हीलिंग किया, उसके बाद yoga practice भी किया।
जी जी
पहले मैं मतलब I am able to get up at certain time, like चाहे वो थ्री थर्टी है, फोर ओ क्लॉक है, शेड्यूल भी करते हैं, लेकिन वो फिर जैसे छुट्टी छुट्टी का दिन होता है तो कहीं और कोई चीज चैलेंज आ जाता है, कहीं और कुछ चैलेंज हो जाता है, तो वो थोड़ा सा सेल्फ डिसिप्लिन पार्ट जो है ना सर, जो कंसिस्टेंसी है उसके बगैर सर जो मुझे महसूस हुआ है, हम कितनी भी क्लास अटेंड कर ले सर, लेकिन जब तक सेल्फ डिसिप्लिन और कंसिस्टेंसी नहीं होगी ना सर, अचीवमेंट तो नहीं हो सकता।
जी। हम्म वो तभी हो पाएगा जब आपका आपके जो पीछे की जो वजह है वो क्लियर होगी। आपके माइंड में क्लियरिटी होना ज़रूरी है कि जो हमें करना है वो क्यों करना है। अगर उसके बिना भी आपका काम चला हुआ है तो आप नहीं करेंगे। उस वजह को क्लियर करना, उसको लिखना कि मुझे अगर ये Transformational Yoga की प्रैक्टिस करनी है या मुझे कोई नॉर्मल योग की प्रैक्टिस करनी है तो वो क्यों करनी है, क्या क्या इम्प्रूवमेंट मुझे चाहिए, मेंटल क्लियरिटी होनी ज़रूरी है। और दूसरा, जब मेंटल क्लियरिटी आ गई तो फिर हैबिट बिल्ड करनी ज़रूरी है। आप फिर अपना रूटीन बनाओ कि एक महीना दुनिया इधर से उधर हो जाए, मुझे जो करना है वो करना है।
एक महीने बाद, मतलब नॉर्मली 21 डेज बोला जाता है, मैं आपको कह रहा हूँ एक महीना आप करो, एक महीने बाद आपका वो रूटीन हो जाएगा, आपकी वो मसल मेमोरी क्रिएट हो जाएगी, आपके ब्रेन में एक पैटर्न, एक नया मैप तैयार हो जाएगा। फिर आपकी बॉडी भी सपोर्ट करेगी, आपका रूटीन भी सपोर्ट करेगा। अब मान लीजिए आप उठते हैं अभी छः बजे, आप उठना शुरू कर दें पाँच, पाँच बजे, चार बजे, तो आप नहीं कंफर्टेबल महसूस करेंगे।
हम्म।
लेकिन अगर आप एक महीने तक उठते चले गए तो आपके ब्रेन, आपका, आपकी जो बॉडी है उसे अडॉप्ट कर लेगी। तो कैलेंडर में निशान लगाना कि आज का अभ्यास हुआ,
हम्म।
ऐसे आदत, आदत बनाना बहुत ज़रूरी है।
टिक लगा।
हम इंसान हैं, ठीक है, मैंने मानव चेतना की और ये बात की है, लेकिन अभी उतने ज़्यादा इंसान नहीं हैं, अभी हम मशीन ज़्यादा हैं।
हम्म।
तो ये बायोलॉजी हमारे ऊपर हावी है अभी फ़िलहाल। अभी मैं कह दूँ ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए तो सबके बस की बात नहीं होगी, तो शुरुआत में थोड़ा तपस्या लगेगी, एफर्ट लगेगा, खुद को एक सैनिक की तरह ट्रेनिंग देनी पड़ेगी। छोटे बच्चे की तरह हैं हम अभी। छोटे बच्चे को स्कूल में भेजने के लिए थोड़ा एफर्ट लगता है ना शुरुआत में, लेकिन जब बाद में करते हैं तो अपने आप सब होना शुरू हो जाता है।
जी।
तो खुद के साथ सेल्फ डिसिप्लिन प्रैक्टिस करना पड़ेगा और बीच-बीच में खुद को रिवॉर्ड सिस्टम आप प्रैक्टिस कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
मतलब मान लीजिए आपने एक हफ्ता बहुत अच्छी डाइट फॉलो की है, तो आप एक दिन, हफ्ते में एक दिन खुद को छूट दे सकते हैं कि मैंने, क्योंकि इनाम भी, क्योंकि रिवॉर्ड सिस्टम से डोपामिन रिलीज होता है, तो आप अपने लिए एक सिस्टम बना सकते हैं कि एक हफ्ते में एक दिन मैं अपना पसंदीदा खाना खाऊंगी। तो उससे क्या होगा, एक हफ्ता आपका motivation बना रहेगा। और yoga practice जो फिजिकल प्रैक्टिस करते हैं वो बीच में रिकवरी डे, वो ऐसा कर सकते हैं कि पाँच दिन आप इंटेंस प्रैक्टिस करो, दो दिन आप रिलैक्सेशन वाली प्रैक्टिस करो, आप योग निद्रा करो। लेकिन मैट पर जाना ज़रूरी है। अगर आप आदत बना रहे हैं तो अपने योगा मैट पर जाना ज़रूरी है।
यस।
आप वहाँ जाके सो जाओ, आप योग निद्रा कर लो, आप प्राणायाम कर लो, आप कोई रेस्टिंग asana कर लो जो रिलैक्स आपको करें। तो अपने आप को रिवॉर्ड देना शुरू करो, छोटे छोटे इनाम देना शुरू करो। और मैंने एक आपको बुक सजेस्ट की थी, पावर ऑफ हैबिट और एटॉमिक एटॉमिक हैबिट, ये दोनों किताबें आप पढ़ लो, आपको समझ में आ जाएगा कि ब्रेन कैसे फंक्शन करता है।
हम्म।
शुरुआत में कई बार हम इस स्टेज में नहीं होते कि हम किसी योग की बहुत बड़ी फिलोसफी को समझ सकें। हमें ज़रूरत होती है छोटी सी एबीसी की, और वो एबीसी जितना आप खुद के ब्रेन की फंक्शनिंग को समझोगे, वो आदतों के द्वारा आप जो भी हैं आज, आप स्वस्थ हैं, बीमार हैं, मोटे हैं, पतले हैं, आप अपनी आदतों की वजह से हैं।
आप खुद को देख के अच्छा महसूस कर पा रहे हैं तो आपकी आदतों की वजह से हैं आप सुखी हैं, दुखी हैं, ब्रेन में पैटर्न्स बन गए हैं। माइंडफुलनेस वाले कोर्स में हम क्या कर रहे हैं, रिक्रिएट कर रहे हैं उन सारे पैटर्न्स को, खुद को अवेयर करना शुरू करते हैं।
हाँ सर, हमने अपने एक आइडेंटिटी बना ली है कि मैं लेजी हूँ, मैं सुस्त हूँ, वो बस उस आइडेंटिटी से ओवरकम करना बहुत जरूरी है सर।
जी जी, सेल्फ इमेज क्रिएट कर ली है हमने।
हाँ, एक आइडेंटिटी बना ली है और हम हमारा जो ब्रेन है वो फिर गेम खेलता है उसको लेके।
ये जो कॉन्शियसनेस का जो चार्ट मैंने बताया है, ये कोई इतनी हल्की फुल्की चीज़ नहीं है।
हम्म, हम्म,
पसीने छूटते हैं इसमें, पसीने। जो स्पिरिचुअलिटी, जिस आध्यात्मिकता की हम बात करते हैं ना, वो आध्यात्मिकता इतनी इतनी सस्ती नहीं है कि आप मंदिर में जाओगे, ग्यारह रुपये का प्रसाद चढ़ाओगे और आप हो गए आध्यात्मिक। जान लगती है जान। और ये जो चक्रों की बात हम कर रहे हैं, तपस्या है ये, सब बिखरता है। आपको लगेगा कि ऐसी चेतना के विकास से अच्छा तो मैं दुखी ही ठीक। चेतना का विकास ऐसा नहीं है। जब एक बीज एक बीज अंकुर फूटता है तो जब वो बीज उस ज़मीन में दबा हुआ होता है, जब तनाव में होता है, दबाव में होता है चारों तरफ से, वो जो स्टेज, वो जो डार्क नाइट, सोल की डार्क नाइट की जो स्टेज है, बहुत खतरनाक है वो। एक साधक का जीवन जीना, सेल्फ इम्प्रूवमेंट करना, तभी तो 99.9 लोग फेल हो जाते हैं इस चीज़ में, क्योंकि उनको लगता है यार वैसे ही ठीक था फिर। और मोक्ष और मुक्ति आपको अभी मिल सकती है, लेकिन उसके लिए हमारी तैयारी नहीं है। असल में हमें वो चाहिए ही नहीं, असल में हमें चाहिए कुछ और है। अभी हम उसकी सिर्फ बात कर रहे हैं। तो ये बात है, धीरे धीरे इंप्रूवमेंट करना पड़ेगा। अपनी अभी हैबिट्स पर काम करना शुरू करो, आदत बनाना शुरू करो। और एटॉमिक हैबिट में बताया है कि आप आदत बहुत बड़ी मत बनाओ। हम गोल ले लेते हैं बहुत बड़ा, हम गोल ले लिया सीधा निर्वाण का, निर्वाण का गोल मत लो। अभी तो आप दस मिनट वॉक करने का गोल लो कि मैं दस मिनट खाना खाने के बाद पैदल चलूँगी, इसका एक गोल बनाओ। जब 21 दिन ये हो जाए तो फिर उसको 15 मिनट करो, 20 मिनट करो, धीरे धीरे बढ़ाओ। जब वॉक करना आप शुरू कर दो आधा घंटा, फिर उसको excercise में कन्वर्ट करो। जब excercise करना शुरू करो तो फिर उसको थोड़ा इंटेंस excercise में करो। ऐसे कर करके समय लगेगा। ब्रेन मैपिंग को चेंज करना इतना आसान काम नहीं है। जब आप विजुलाइजेशन करते हैं, जैसे माइंडफुलनेस में अभी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं विजुलाइजेशन, जब हम विजुलाइज करते हैं और जब हम सेल्फ अफर्मेशंस देते हैं, खुद को सजेशंस देते हैं, ऑटो सजेशन देते हैं खुद को, तो वो चीज़ आपका जो ब्रेन मैपिंग है वो जल्दी चेंज होती है, आपको मदद मिलती है उसमें। फिर आप भक्ति करते हैं या सरेंडर के भाव में रहते हैं, आप यम नियम का भी पालन कर रहे हैं, तो आपको और ज़्यादा माइंड को रीसेट करने में मदद मिलती है। वो एक मेंटल डिसिप्लिन है। फिजिकल डिसिप्लिन भी प्रैक्टिस करना पड़ेगा, मेंटल डिसिप्लिन भी प्रैक्टिस करना पड़ेगा। मन के स्तर पर आपको गुड इमोशंस प्रैक्टिस करने पड़ेंगे। जो शिकायत का भाव हो उसको धन्यवाद में बदलना पड़ेगा, जो हेट है उसे लव में, अनकंडीशनल लव में बदलना पड़ेगा। ऐसे धीरे धीरे काम करना पड़ेगा और वो खुद आप ही कर सकते हैं। और ये सारे अभ्यास आपकी प्रैक्टिस आपको ऊपर उठाने का ही काम करेंगे। अगर आप सेल्फ हीलिंग करना चाहते हैं उसको भी आप कंटिन्यू रख सकते हैं, लेकिन excercise तो उसमें ऐड करनी पड़ेगी आपको। अलग से आप आसन कर लो या फिर इसी प्रैक्टिस को आप सीख के इसके साथ करो, तो इसमें सेल्फ हीलिंग साथ में ही हो जाएगी। वो अपनी जगह है।
प्रैक्टिस योग प्रैक्टिस तो कर रहे हैं सर, योग प्रैक्टिस तो कर रहे हैं, नहीं तो मेरी एज में तो बॉडी नहीं चलेगी, ये मैंने रियलाइज कर लिया है। तो एक दिन का गैप मैक्सिमम दो दिन, इससे ज्यादा नहीं, लेकिन मैट पे जाके चाहे वो दस मिनट का सेशन होता है, I make sure that I do it. उसको शॉर्ट कर लो, चाहे एक एक मिनट कर लो।
हमारा जो शरीर है वो कुर्सी पर बैठने के लिए नहीं बना हुआ है।
नहीं बना है, हाँ बिल्कुल नहीं बना सर, एग्रीड।
कुर्सी पर बैठने, इतने सारे जॉइंट, इतनी सारी हड्डियाँ, इतनी सारे मसल्स, इतने सारा ये नर्वस सिस्टम और ये सारा सिस्टम दिया हुआ है, तो ये मूवमेंट के लिए बना है। पेड़ों के पेड़ों को ज़मीन में जमा दिया ना प्रकृति ने, तो उनकी ज़रूरत नहीं है चलने की, लेकिन हमारे पैर दिए हैं तो हमें चलने की ज़रूरत है। हम पेड़ की तरह जीना शुरू करेंगे तो अकड़ जाएंगे।
सर कि, कितने देर चल सक चलना चाहिए sir? What what should be the procedure? Like जैसे अब हम बैठे हैं, दो घंटे का हम सेशन कर रहे हैं, फिर हम जब स्कूल में जाते हैं तो वर्क में होता है सेशन, वहां भी बैठना पड़ता है, लेकिन बॉडी को रिक्वायरमेंट कितनी है सर?
चलना बेसिक रिक्वायरमेंट है। अगर आप मान लो चल फिर रहे हैं, स्कूल में चल फिर रहे हैं, अपने घर से आप ऑफिस तक कर रहे हैं, वॉक कर रहे हैं, तो फिर आप चलो मत, फिर आप excercise करो। जैसे आपके केस में, आपको तो मैं जानता हूँ, तो आपके लिए चलना ज़रूरी नहीं है, आप बैठने वाले अभ्यास करो, वो ज़्यादा अच्छा है आपके लिए। जो स्पाइन से रिलेटेड अभ्यास करो, आप स्टमक से रिलेटेड अभ्यास करो, वो करो, वो सिस्टम एक्टिवेट करना है।
ग्रेट। हाँ।
चलना तो एक मिनिमम है कि चलना तो और कुछ ना हो पाए तो एटलीस्ट चलना तो है ही। पाँच दस हज़ार स्टेप तो हर रोज़ आपके होने चाहिए।
ग्रेट। हाँ, वो वो चीज, यस।
हाँ, वो तो मिनिमम है, वो तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद बताइए कोई और है तो माइक ऑन करके पूछिए, कोर्स से रिलेटेड हो या इसी सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं।
जब कोई सवाल ना आए तो मतलब कुछ समझ में नहीं आया।
सर
हाँ जी शीतल जी,
हाँ जी, नमस्ते सर जी।
नमस्ते जी।
और सर ये अपना थियरी और प्रैक्टिकल होगा डेली?
दोबारा पूछिए शीतल जी, आवाज़ समझ में नहीं आई मुझे।
थियरी और प्रैक्टिकल डेली होगा सर?
प्रैक्टिकल होगा, डेढ़ घंटा प्रैक्टिकल है।
हेलो।
जी जी, डेढ़ घंटा प्रैक्टिकल होगा, आधा घंटा थ्योरेटिकल होगा। प्रैक्टिकल होगा, आसन होने वाले हैं, लेकिन आसन जो है वो होल्डिंग है, उसमें कोई उछल कूद या एक्टिविटी बहुत ज़्यादा नहीं है।
ओके ओके ओके।
बैठे बैठे ही करने के आसन, बैठ के कुछ सीक्वेंस फॉलो किया, खड़े होके कुछ सीक्वेंस फॉलो किया, बैलेंसिंग में कुछ सीक्वेंस फॉलो किया, आप इस टाइम भी कर सकते हैं।
अच्छा, ओके ओके सर।
बाद में आप सीख के मॉर्निंग में प्रैक्टिस करें, सबसे बेस्ट है। लेकिन मॉर्निंग टाइम की मेरी भी लिमिटेशन है, मेरी क्लासेस चलती हैं और चीज़ें, तो फिर ये टाइम मेरे लिए कोर्स कराने के लिए ठीक रहता, तो ये टाइम अभी रखा।
हाँ जी।
और सिर्फ सात दिन की बात है, प्रैक्टिकल होगा, प्रैक्टिकल ही है, उसमें प्राणायाम भी है, आसन भी है।
ओके ओके। हाँ जी। Okay okay sir.
जी
Okay. Okay thank okay.
Hello sir sir नमस्ते।
नमस्ते जी। किरण जी।
सर मेरी प्रॉब्लम ये है कि अ, मेरे माइंड में मतलब जैसे कोई एक अ, एक मंत्र ले लो या कोई पढ़ाई की लाइन ले लो, तो सर मेरे माइंड में सेट नहीं होती वो, चाहे कितने भी कोशिश कर लो।
जी।
और मेरा माइंड मतलब तीन साल से ये सेट है कि तेरे को याद ही नहीं होगा।
वो आपने खुद को सेल्फ हिप्नोसिस में लेके गए ना, आप खुद को आपने एक सजेशन दे दिया कि मुझे याद नहीं होगा, इसका अपोजिट प्रैक्टिस करना शुरू करो।
वो तीन चार साल से है सर मेरे साथ ऐसे।
हाँ, वो भाव बन गया ना आपका, और वो जितना आप रिपीट करते जाओगे उतना वो पक्का होता चला जाएगा। पहली चीज़ तो ये समझना बंद करो कि आपको याद नहीं होता। दूसरी चीज़, आपको याद नहीं करना। आप कोई तोता थोड़े हो कि आपको कोई चीज़ याद करनी है, एक लाइन क्यों रटनी है आपने।
सर देखो, जैसे मेरे टीचर है, अब अ, जैसे स्टार्टिंग में मैं गई उनके पास तो अ, मैंने उनको बोल दिया सर आप, मैंने बहुत सारी कोशिशें कर ली, आप भी कोशिश करके देख लो, मैंने बहुत सारे ट्यूशन पढ़े हैं, कोचिंग सेंटर लिए हैं, लेकिन मेरे माइंड में कुछ सेट नहीं होता पढ़ाई के रिलेटेड। तो वो कहते हैं कि भाई गिनती सुना के दिखाओ, तो ये गिनती कैसे याद है तेरे को, एबीसीडी सुना के दिखाओ तो ये कैसे याद है, ये सारी चीजें बोलते रहते।
हम्म।
तो आज उन्होंने ये बोल दिया कि भाई किरण तू आ, कुछ भी कर, मेरे बस की बात नहीं है। हालांकि मैंने इतने बच्चे पढ़ाए हैं सात आठ साल से, सभी यहाँ से मतलब खुश होके गए हैं, लेकिन तू ही एक ऐसी है, पता नहीं कैसी है कि जो तेरे माइंड में अ, मेरे मेरे जो आठ महीने की जो मेहनत है, तीस लाइनें हैं, वो तेरे दिमाग में सेट नहीं है।
देखो, बहुत सारी चीज़ें इसमें हम समझ सकते हैं। पहली चीज़ तो हो सकता है आपका उस पढ़ाई में इंटरेस्ट ही ना हो, आपको वजह ना हो। जैसे मुझे भी कुछ भी याद नहीं हो, देखो मैं बताता हूँ, मैं मैं भी कोई बहुत बढ़िया स्टूडेंट नहीं था, मैंने भी खूब बंक मारे और नहीं पढ़ाई करता था बिल्कुल भी।
सर
क्यों? क्योंकि मेरे को वो समझ में ही नहीं आती थी कि मैं ज्योग्राफी क्यों पढ़ूँ भाई। लेकिन लेकिन जब मैंने योग पढ़ना शुरू किया तो फिर मैं टॉपर्स में रहने लगा।
सेम प्रॉब्लम है।
वही जो मैं एक सिर्फ पास हो जाता था तो मैं पार्टी दे देता था फ्रेंड्स को कि हो गया बस, चलो एक साल निपटा। लेकिन वही जब मेरे इंटरेस्ट का के सब्जेक्ट में आया तो हाँ, मुझे जो टीचर कहते थे उसके अलावा मैं खुद ही पढ़ता रहता था। तो पहली चीज़ तो आपका इंटरेस्ट ना हो उस चीज़ में, ये कारण हो सकता है। दूसरा कारण ये हो सकता है कि ब्रेन में भी एक एक सा एक टाइम ऐसा आया था ट्वेल्थ क्लास में कि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, मैं बार बार कोशिश कर रहा था मैं पढ़ूं, लेकिन पढ़ नहीं पा रहा था।
जी।
तो मेरे पिताजी ने मेरे को एक मल्टीविटामिन दे दिया
जी।
और पंद्रह दिन में मैं ठीक भी हो गया। ओमेगा थ्री खाना शुरू करो जो बादाम में होता है, और मल्टीविटामिन, वो सारी चीज़ें।
वो वो तो मैंने बहुत सारी खाई है सर।
अगर वो कई बार ऐसा होता है ना कि कोई केमिकल की कमी हो गई, बात कोई इतनी गहरी नहीं है, लेकिन ब्रेन को फंक्शन करने के लिए जो बी कॉम्प्लेक्स चाहिए वो है ही नहीं बॉडी में। सब्जियां सलाद वो सब नहीं खा रहे हैं हम, तो उसको भी पूरी कर लो।
सर मेरे को डेढ़ साल हो गया न्यूट्रिशन से जुड़े हुए, हर्बल लाइफ को आप भी जानते हो, आपको भी पता वो कितनी सलाद खिलाते हैं, कितना न्यूट्रिशन खिलाते हैं।
ठीक है जी। जी जी जी।
तो मैंने माइग्रेन वाली, वो सॉरी ब्रेन हेल्थ वाली और मल्टीविटामिन और कैल्शियम, और मैंने मतलब सारी वो कोशिशें की हैं माइंड को प्रिपेयर करने की, मतलब ये कि मेरे माइंड में। और देखो मैं अ, सच बताऊं आपको, मेरे को नीड है इंग्लिश स्पीकिंग की, सच बताऊं तो, और उसकी मैंने इतनी नीड है कि बहुत ज्यादा।
हम्म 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 हम्म। मुझे तो आपकी बात समझ में आ रही है वैसे।
और मैं कुछ जो जानती, वो जो मैं जानती थी वो भी मैं नहीं जानती, जो पहले मैं जानती थी ट्वेल्थ तक इलेवेंथ तक, वो अभी भी मैं नहीं जानती, जो पीछे चला गया। योग में मैं तीन चार साल मैंने पढ़ाई कर ली। तो सर
योग आपने किया, पढ़ाई छोड़ो, आपने किया वो बताओ मुझे।
क्या सर?
yoga practice किया आपने?
क्या सर?
प्रैक्टिस, प्राणायाम प्रैक्टिस किए?
सर प्रैक्टिस बीच में, हाँ सर प्रैक्टिस बीच में छूट गई थी और अभी तीन चार महीने से रेगुलर कर रही हूँ।
अगर आप प्राणायाम, मेरा ये मानना है कि अगर प्राणायाम करते हो तो आपकी बुद्धि खुलती है, आपकी ब्रेन फंक्शनिंग जो है वो इम्प्रूव होती है।
प्राणायाम इत, इतने ज्यादा नहीं किए मैंने।
और हाँ, प्राणायाम आप प्रैक्टिस करो और विद इन वीक आपको उसका में फ़र्क पता चलेगा। उसके अलावा त्राटक क्रिया होती है, वो प्रैक्टिस आप कर सकते हो। ये भी हो सकता है कंसंट्रेशन जो है आपकी वो नहीं है, तो उसके लिए त्राटक का अभ्यास पहले प्रैक्टिकल इस चीज़ का करो। जब त्राटक होना शुरू हो जाए, अपने श्वास पर ध्यान, अभ्यास, ये सब चीज़ें करो, प्राणायाम प्रैक्टिस करो, डाइट को इम्प्रूव करो और अपने इंटरेस्ट का काम करो।
बस यही है और कुछ नहीं।
सर त्राटक मैंने जब किया था, जब योग में पढ़ाई कर रहे थे, उसके बाद मैंने किया नहीं।
वो पढ़ाई वाला त्राटक नहीं करना, वो ज़रूरत वाला त्राटक करना है अभी आपको। वो सीख लिया होगा उस टाइम तो आपने, वो तो सभी करते हैं उस टाइम पर। योग एक प्रैक्टिकल चीज़ है, मतलब अगर आपको योग के बारे में अभी पीएचडी भी करवा दूँ तो आपको कोई कुछ नहीं समझ में आएगा, लेकिन अगर मैं आपको बैठा के एक घंटा अभ्यास करा दूँ तो उसका फ़ायदा होगा आपको बिना पीएचडी किए भी। तो एक प्रैक्टिकल अप्रोच है ये, तो इसका अभ्यास करना जरूरी है। आप प्रैक्टिकल प्राणायाम का अभ्यास करो, कुंभक वगैरह, नाड़ी शोधन, कपालभाति करो, तो ब्रेन में क्लियरिटी, मेंटल क्लियरिटी आएगी आप में। ठीक है,
और सर एक प्रॉब्लम ये है, या तो लड़का हो या लड़की हो, उसमें इन्वॉल्व मतलब इतनी जल्दी हो जाती हूँ पंद्रह मिनट बात करने से ही कि वो चाहे मेरे से कुछ भी काम करा ले कि वहां से दस किलोमीटर से ये लाना है, बीस किलोमीटर से ये लाना है मेरे लिए, या लड़का हो या लड़की, मतलब अभी छह महीने से ज्यादा हो रखा है सर मेरे साथ। ये क्यों है सर, मतलब इतने जल्दी अटैचमेंट कैसे हो जाती
मतलब इन्फ्लुएंस में आ जाते हो आप, इन्फ्लुएंस में आ जाते हो आप, ये कह रहे हो?
सर? उनके पता नहीं उनके प्रति भाव ऐसा हो जाता है कि पता नहीं मैं क्या कर दूं उनके लिए, अगर उन्होंने बोला है।
नहीं, वो तो अच्छा है, वो तो अच्छी बात है अगर आप कि, किसी से कनेक्ट हो पाते हो तो, लेकिन आपको थोड़ा सा मेंटल प्रैक्टिस, आप प्राणायाम का अभ्यास करो, अभी मैं यही दे रहा हूँ आपको, बस प्राणायाम का अभ्यास करो और त्राटक का अभ्यास करो।
सर जो मेरे साथ वाले कुछ लोग ऐसे भी बोलते कि तू बेवकूफ है, वो मतलब उनके बोलते ही कुछ कर दे।
नहीं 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 नहीं, बेवकूफ़ नहीं, बेवकूफ़ बेवकूफ़ तो वो है जो जिसका ब्रेन काम ही नहीं कर रहा। अगर आपने अभी जूम ज्वाइन किया है, लिंक पर क्लिक किया और अपनी बात मेरे सामने रखी है बीस पच्चीस लोगों के बीच में, तो आप बेवकूफ़ नहीं हो। आपको पता है, और आपको पता भी है कि मैं इन्फ्लुएंस में आ जाती हूँ, तो, तो आप बेवकूफ़ तो बिल्कुल भी नहीं है। और आपको पता है कि मेरे को याद भी नहीं हो रहा, बेवकूफ़ को तो पता ही नहीं चलता कि मैं बेवकूफ़ हूँ।
सर वो उस तरह का बेवकूफ कहते हैं ना कि अपना टाइम खराब क्यों करती है तू।
नहीं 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 नहीं, वो मेंटल क्लैरिटी लेके आओ, अपने जीवन में गोल बनाओ। एक मूवी देख लो, एक द सीक्रेट मूवी है, द सीक्रेट डॉक्यूमेंट्री टाइप से है, उसमें लॉ ऑफ अट्रैक्शन।
सर इसमें जो आप ये कोर्स हमारे को पढ़ाओगे इसमें चेंज आएंगे?
सर सर इसके बारे में एक बात बताना सर एक बात बोलूं सर, मैं ये जो किरण जी बोल रही, किरण जी पता मेरा नेचर भी ना हेल्पिंग नेचर बहुत, अब तो थोड़ा सा कम मैंने कंट्रोल किया बहुत था।
हाँ बताइए जी, बोलिए।
कई लोग बड़े चीट करते थे, काम करा लेते और ये, पर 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 मेरे फ्रेंड ने मुझे स्पेशली बोला, बोला ना कि आप ना इस चीज को रिग्रेट मत किया करो कि आपने किसी का किया और आपने आप उसने धोखा दिया या चीट किया या उसने नहीं सपोर्ट किया।
मेरे से नहीं होता सर, मेरे तो होता ही नहीं मेरे से।
तो बोले ना कि भगवान ने ना हर किसी को एक जैसा नहीं बनाया जाता, ये ना आपकी खूबी है जो भगवान की तरफ से मिली है, तो आप इसको मत छोड़ना क्योंकि आपकी अंतरात्मा से आती है। जो आप किसी के हेल्प करते हो या किसी की बात सुनते हो, दु-, दुनिया को बेवकूफ समझने दीजिए, लेकिन वो आपके अकाउंट में नोट डाउन होता है भगवान के पास। तो ये इस चीज के लिए ना आप अपने आप को ब्लेस्ड मानो कि आप इस स्वभाव के हो, निश्चल स्वभाव के हो कि आप किसी का मदद कर देते हो फट से। ये बेवकूफ लोग नहीं करते, ये वे वो लोग करते हैं जिनकी आत्मा शुद्ध होती है। बस इसको मान के चलो तो आपको रिग्रेट नहीं होगा।
प्योर प्योर सोल जो होती है वो नॉर्मली सेट नहीं हो पाती, ऐसा ही लगता है कि सब बेवकूफ़ बना रहे हैं, लेकिन वो आपका स्वभाव है, उसको नहीं बदलो। और दूसरा एक मैंने सेल्फ हीलिंग में बताया था, अपने धर्म को आप जानो, अपने स्वभाव को आप किस स्टेट ऑफ माइंड के हो, जो होता है ना हमारा क्षत्रिय, शूद्र, ब्राह्मण, वैश्य, क्या आप किस पर्पज को लेके आप पैदा हुए हो इस ज़मीन पर, उस पर्पज की तरफ काम करोगे तो फिर आपका इंटरेस्ट आएगा और आपको जीवन में एक दिशा मिलेगी। जैसे मान लो आप हो सेवा भाव वाले, लेकिन आपको लगा दिया जाए हर्बल लाइफ के बिजनेस में कि भाई आपको लोग भी बनाने हैं, चेन सिस्टम बनाना है, लोगों को प्रोडक्ट बेचने हैं, तो वो आप सूटेबल नहीं फील करोगे, वहाँ पे खिंचा खिंचा आप महसूस करोगे, हमेशा तनाव में आप रहोगे, आपको लगेगा कि आप इस चीज़, आपके अंदर कोई प्रॉब्लम है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जिस पर्पज़ के लिए आप बने हुए हो, आप अपने खुद को समझना, खुद को जानने का मतलब ये नहीं है, जो हम शब्द यूज करते हैं ना कि खुद को जानो, वो कोई ये नहीं जानना कि आत्मा है, हम भगवान हैं, किस लोक से आए, नहीं, वो ये जानना है कि आपका किस चीज़ में इंटरेस्ट है, क्या आप करने के लिए, क्या जीवन का उद्देश्य आपका क्या है। और दूसरों को देख के जीवन का उद्देश्य मत बनाना। अब कोई सक्सेसफुल किसी को हो सकता है लाखों रुपए कमाना किसी के लिए सक्सेस हो सकती है, और हो सकता है किसी के लिए लाखों लोगों की सेवा करना सक्सेस हो सकती है। आप अपने जीवन को, अपने जीवन के उद्देश्य को पहचानने की तरफ अपना काम करना शुरू करो, खुद को अंडरस्टैंड करना शुरू करो। किरण जी, जब आप खाली होते हैं, जब आप कुछ नहीं करते हैं, जब आपको मैं फ्री कर दूं, तब आप क्या करेंगे ये बताओ। मान लो मैंने आपको कोई काम नहीं दिया, आपके घर के काम भी नहीं है, आप तब क्या करते हैं ये बताओ मुझे।
सर मैं तीन तीन घंटे दो दो घंटे खाली बैठी रहती हूँ, लेकिन बैग में भी बुक रहती है, सामने भी बुक रहती है, और ये भी रहता है कि मतलब ये बोला था आज नहीं तो भगा देंगे सर, ट्यूशन से या कोचिंग सेंटर से भगा देंगे। सर मेरी इतनी हिम्मत नहीं होती कि उसमें से एक भी
इस ट्यूशन को, ट्यूशन सुनो, ट्यूशन और कोचिंग, कोचिंग सेंटर को तो निकालो, बचपन में आप क्या करते थे वो चीज़ मैं जानना चाहता हूँ, आपकी हॉबी क्या है?
मेरी सर पहले तो कबड्डी थी, अब yoga हो गया।
पहले फिजिकल आप ज़्यादा चीज़ों में काम करते हो, तो आप किसी गेम में,
मैं घर में बहुत ज्यादा काम करती थी सर पहले।
तो आप फिर किसी गेम में या फिजिकल एक्टिविटी में अपने आप को इन्वॉल्व करना शुरू करो।
सर कबड्डी में थी, उसमें भी ज्यादा इतनी अच्छी प्लेयर नहीं थी, वहां से भी मेरा मन उतर गया था कि भाई, क्योंकि उम्र ज्यादा थी, उम्र मेरी थी चौदह पंद्रह साल जब मैंने स्टार्ट किया।
हम्म,
और जो <laughs> नहीं सर, जब सब जूनियर जो स्टार्ट करते हैं और मैं सीनियर में जाके स्टार्ट करती हूँ तो ज्यादा ही हो गई।
चौदह पंद्रह साल ज़्यादा होती। जी जी।
जी, इस तो मैं सीनियर हो सीनियर होने के बाद मैं जूनियर खेल रही हूँ, तो सब जूनियर खेल रही हूँ तो कमी थी, मैं इतनी ज्यादा नहीं थी, चार पांच साल रही। फिर मैं yoga में आई तो उसमें छह महीने में मेरा इंटरेस्ट बन गया था। फिर मैंने उसमें एमए वगैरह करना चाहा, उसमें दूर ज्यादा था, जो रोहतक जाना पड़ता था दिल्ली से हर रोज, तो उसमें मैं इतनी मेहनत नहीं कर पाई, लेकिन जुड़ी रही मैं वहां से। और अब जाके पता नहीं घर में हर काम करती हूँ, हर काम, चाहे घर में दस भैंस हो, चाहे पांच हो, कुछ भी हो। और <laughs> अब नहीं होता सर, वो भी नहीं होता अब। अब तो घर वाले गाली देने के देते हैं और कुछ नहीं करते, होता ही नहीं सर।
अभी आपको एक ही सलाह मैं देता आपको एक ही सलाह देता हूँ, प्राणायाम का अभ्यास करना शुरू करें। थोड़ा ब्रेन आपका प्रॉपर काम करेगा और आपको समझ में आएगा।
प्राणायाम का सर सोमवीर सर की जो अभी क्लास ज्वाइन की थी मैंने, उनसे मैं सच बताऊं इतना इम्प्रूवमेंट हुआ मेरे जीवन में कि मैं सात बजे से और आठ बजे से पहले अपनी चारपाई नहीं छोड़ती थी।
हाँ करो। हाँ तो उसको छोड़ना मत करना उसको।
अब मैं क्लास से आधा घंटा पहले अपनी चारपाई छोड़ देती हूँ।
बहुत बढ़िया। उसी से हम्म,
एक हरवीर जी भी है, उनके साथ भी एक दो महीना जुड़ी मैं, उनको भी पंद्रह बीस दिन तक नहीं उठ पाई और वैसे ही पंद्रह मिनट ले ली, बीस मिनट, एक महीना उनसे अच्छे से कनेक्ट रही हूँ।
हम्म, हम्म।
अभी वो कहीं बिजी हो गए तो वहां से भी मतलब जो काम सोचती हूँ कि इसमें कुछ बनेगा, वहां से फिर डामाडोल हो जाता है कि अब यहाँ से बुद्धि मिलेगी, फिर डामाडोल हो जाता जी।
वो आपके लिए एक ही सजेशन है, प्राणायाम का अभ्यास करो और प्राणायाम में धीरे धीरे बढ़ा के कुंभक तक पहुंचना। शुरुआत में आप ये नाड़ी शोधन, कपालभाति, ये सारे लाइट करो।
अभी घुटनों की प्रॉब्लम आ रही, सब पांच मिनट घुटने, पांच मिनट में आसन नहीं लगा सकती, अभी ऐसी दिक्कत आ रही है।
हम्म। अपने जीवन में एक वजह बनाओ जिसकी वजह से आप ये सारे सब कुछ कर सको।
हम्म।
कोई वजह नहीं होती तो फिर बेवजह जीवन ऐसा ही होता है।
सर
हाँ जी।
सर मैं कुछ बोल दूं सर थोड़ा सा?
हाँ हाँ, बोलिए बोलिए।
शायद शायद इसको किरण, आपकी मेरी एज में बहुत फर्क है बेटा, लेकिन जो जिस रास्ते पे तुम अभी चल रही हो ना बच्चे, अगर मुझे वो समझ उस वक्त मिल जाती तो शायद hardeep सर समझ सकते हैं कि मेरा लेवल बहुत ही डिफरेंट होता।
जी।
लेकिन लेकिन पिछले छह महीने में जब से मैंने hardeep सर की क्लास, और उससे पहले भी मैंने ज्वाइन किया, लेकिन सर की क्लास ज्वाइन करने के बाद जो मैंने सेल्फ हीलिंग किया और जो सर ने अभी जो बातें बोली है प्राणायाम की 24 पॉइंट हीलिंग वाली और दूसरा अफर्मेशंस वाली, तुम इसको करो तुम। और दूसरी बात क्या है, तुम सबसे पहले बात है तुमने एक आइडेंटिटी, जो मैंने एक शब्द अभी यूज किया था, तुमने अपनी एक आइडेंटिटी बना ली कि मैं ऐसी हूँ, मैं ऐसी हूँ, मैं ऐसी हूँ और मैं ऐसी हूँ। मैं भी ऐसी ही थी पहले। There was only one thing, मैं एक ही चीज करती थी, क्योंकि मैं इसकी वजह बताती हूँ।
ji.
इसकी वजह यह है कि घर का एनवायरनमेंट बहुत असर करता है। हमारे मेरे घर में बचपन से, मैं बहुत फ्रैंकली इस फोरम में बोल रही हूँ, मैंने अपने मेरे पेरेंट्स इतने एजुकेटेड थे, लेकिन हमने उनको सिर्फ लड़ते हुए देखा था। आज मेरी सारी फैमिली यूएस में बैठी है, I am a teacher in school, लेकिन ये सब चीजें मैटर नहीं करती है जब तक आपके पास का एनवायरनमेंट अच्छा नहीं होता। लेकिन सर ने मुझे एक चीज बताई जो मैंने पकड़ी, वो क्या बताई, सरिता मैम आप सरेंडर कर दो।
और जिस दिन मैंने वो शुरू किया, hardeep सर आज मैं बता रही हूँ कि बिटिया घर वापस आ गई है, ओके, उसके बाद वो वापस वहां जा रही है, उसकी बहुत खुशी है मुझे। हम दोनों एक छत के नीचे रहने के बावजूद भी हम क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे हैं। मतलब अगर हम एक मिनट भी दिन में बात कर लेते हैं ना, वो हम दोनों के लिए एनफ है।
बहुत बढ़िया।
हमारे को चार, हाँ चार घंटे बात कर, हम अभी पिक्चर देख के आए हैं सर कहीं पर, और पिक्चर देखने के बाद क्या हुआ है सर कि पिक्चर देखी हमने, कोई बात नहीं की, खाना भी खाया हमने, बट we were content, मतलब हम फुलफिल थे हम एक दूसरे के साथ। मतलब तो ये मैं तुमको कहना चाहती हूँ कि कुछ चीजों की तुम्हें बेटा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, उसको स्टार्ट करो, छोड़ दो सब कुछ, सरेंडर कर दो। तुम ये सोचो कि तुम्हारी जिंदगी में शून्य हो गया, कुछ नहीं है तुम्हारे पास, और वहां से तुम उठोगी ना तो तुम एक डिफरेंट लेवल पे पहुंच जाओगी धीरे धीरे। मैं ये नहीं कहती मैं बहुत ऊंची पहुंच चुकी हूँ, अभी भी मैंने सर से क्वेश्चन किया, मैं अप एंड डाउन मेरी जर्नी चल रही है बहुत ज्यादा। बीच में मेरी जर्नी, जब मेरी छुट्टियों का दिन होता है उस दिन मेरी जर्नी बहुत अच्छी होती है, जिस दिन मेरी छुट्टी का, तो तुम जो है ना पहले तो अपने आप को कोसना, अपने आप को डिग्रेड मत करो। आप बहुत अच्छी हो, यू आर, अपने आप को पावरफुल बोलो, अफर्मेशंस बोलो अपने लिए, please. So see the improvement, देखना तुमको बहुत फर्क मिलेगा, बहुत ज्यादा।
तभी तभी मैंने आपको सजेस्ट किया एक द सीक्रेट मूवी है, द सीक्रेट लिखना hindi में, hindi में भी मिल जाएगी, इंग्लिश में भी, यूट्यूब पे।
यस यस यस।
आपको समझ में आएगा कि आप वो होते हो जो आप सोच रहे हो। आपने सोचा कि मुझे कुछ याद नहीं होता, तो आप प्रोग्राम कर रहे हो खुद को बार बार रिपीट करके इसको, और बीस लोगों में भी बोल दिया तो और पक्की हो गई वो चीज़। फिर किसी के सामने आपने बोल दिया कि मुझे इंग्लिश नहीं आती तो वो और पक्की हो गई। ऐसे करते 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 आप पक्के होते चले जाओगे और फिर आप बदल, उसमें बदलाव करना मुश्किल होगा। तो अब उसको अपोजिट करना शुरू करो उसको।
ऐसा ही हो रहा है सर मेरे साथ।
हाँ, अभी
और घर का मेरे का एनवायरनमेंट बिल्कुल अच्छा नहीं है।
देखो ये चीज़ आपने रिपीट की तो अभी ये पक्की हो गई, और ये होगा नहीं, एनवायरनमेंट हमेशा ऐसा ही रहने वाला है।
हाँ जी। अभी वो मैम ने बोली ना सर कि भाई मेरे भी रिक्वायरमेंट मेरा भी ऐसा था, तो मैं भी मतलब जो मेरे साथ है वो मैं बता रही हूँ सर। अब आज से शायद ना हो कि मैं ना बोल पाऊँ ऐसा।
नहीं वो नहीं बोलना नहीं है, जैसे अभी सर ने बोला ना, प्लीज डोंट से, तुम क्या चाहती हो वो बोलो ना, तुम क्या चाहते हो तुम, हाँ आपके कंफर्म मत करो।
कंफर्म मत करो उसे, कंफर्म मत करो। हाँ, और इतने सारे लोग हैं, एक आदमी हाथ ऊपर करो जिसके जीवन जो वो चाहता है हो जाए, नहीं होगा। किसी के घर का एनवायरनमेंट अच्छा नहीं है, किसी में कुछ है, किसी में कुछ है।
नहीं
ये सबके साथ समस्या है। और कोई सोल अवेकनिंग भी होती है, अगर हम स्पिरिचुअल पहलू भी उसका देखें तो सोल अवेकनिंग से पहले एक बड़ा ब्रेकडाउन होता है। आप टूटते हो, बिखरते हो, आप बिल्कुल ख़त्म हो जाते हो, आपका ईगो डिस्ट्रॉय होता है, तब आप अवेक होना शुरू करते हो।
यस खत्म
उससे पहले जो ज्ञान है ना, वो तो सिर्फ किताबों का ज्ञान है।
जब टूटने बिखरने के बाद जब आपको लगता है कि अब तो इससे आगे तो मरना ही बचा है, तब जब आप उठते हो ना, तब आप होते हो वो। उससे पहले तो आप जो समाज ने बनाया या जो आपके माँ बाप ने समझाया, जो स्कूल में पढ़ा, वो हो आप। आप सेल्फ क्रिएटेड नहीं हो। लेकिन उस वो ब्रेकडाउन हो सकता है, किसी को किसी मामले में आए, किसी को पैसे के मामले में आए, किसी को रिलेशनशिप के मामले में आए, किसी को किसी भी प्रकार से आ सकता है।
हम्म। इसके मामले में
तो वो जो टूटना और बिखरना है, एक बीज का उदाहरण जैसे मैंने दिया आपको, जब ज़मीन में दबा हुआ है बीज, उसको क्या लगता होगा? आपको क्या लगता है? उसको लगता है कि मैं पेड़ बनने वाला हूँ। उसको लगता है कि चारों तरफ से अंधकार है, मिट्टी से मैं दबा दिया गया हूँ, बाकी के बीज देखो कितने आराम से पेड़ पर लटक रहे हैं, और मेरे साथ ही क्या, मैंने क्या उल्टा कर्म किया कि मैं ज़मीन में दबा हुआ हूँ, ऊपर से पानी भी डाल दिया जाता है, कुछ दिखना दिखना एक कैद ही तो हो गई ना। लेकिन उस कैद की वजह से, उस सज़ा की वजह से उसका जो नट सेल है, यानी कि उसकी बाहर की जो परत है, उसका जो ईगो है, वो टूटता है और वहीं से एक अंकुर निकलता है और वही पेड़ बनता है और ऐसे हजारों बीज उससे पैदा होते हैं। तो वो जो डार्क जो डार्क नाइट जो स्टेज है सोल की, या जब आप अंधकार में हो, तनाव में हो, तो उस टाइम भी पॉजिटिविटी को नहीं छोड़ना है, उस टाइम भी देखना है।
बिल्कुल सही। बिल्कुल।
और द सीक्रेट मूवी मैं सबको सजेस्ट कर रहा हूँ, ये कोर्स तो आप करो ना करो वो आपकी मर्जी है, लेकिन द सीक्रेट समझोगे कि आप जिस चीज़ को आप दिमाग में सोचते हैं उसको आप अट्रैक्ट कर रहे हैं यूनिवर्स में से। आप एक मैग्नेट, आप, आप एक मैग्नेट की तरह हैं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं सर।
Same energy attract same energy. आपने कभी नोट किया होगा ना कि एकदम से हम समझते हैं कि ऐसा ना हो जाए, जिस चीज़ का भय होता है वही चीज़ क्यों होती है? क्योंकि हमने उसको अट्रैक्ट किया है। हम समझते हैं कि ये व्यक्ति ना मिले, वही क्यों मिल जाता है? हम समझते हैं कि अच्छा उसका कॉल नहीं आया, उसी का कॉल क्यों आ जाता है उस टाइम पर? हम ब्रेन से अट्रैक्ट कर रहे हैं, समझे?
करेक्ट।
इस कॉन्सेप्ट को समझो,
ऐसा तो होता सर, ऐसा तो होता मेरे साथ।
वो सबको, सबके साथ होता है, वो कॉन्सेप्ट को समझो, उस चीज़ को समझो।
समझे। अ, सर मैंने एक चीज और शुरू की है सर, ब्लेसिंग्स लिखना शुरू किया। मैं I start my day with the blessings.
बहुत बढ़िया।
वो हाँ सर, अगर आप बोलोगे तो ब्लेसिंग्स का मेरे पास पीडीएफ है, मैं शेयर कर सकती हूँ ग्रुप में। और आप उसमें से दस ब्लेसिंग्स हम रोज लिखें और उसको फिर लाउडली एक बार बोलना है, हर ब्लेसिंग के बाद तीन बार थैंक यू थैंक यू बोलना है सर।
जी जी,
ये मेरे को एक टॉनिक की तरह से लगता है सर। और एक चीज और मैंने शुरू की है सर कि सुबह उठते ही ना सबसे पहले दरवाजा खोलती हूँ, मुंह भी नहीं धोते सर, उठा
आवाज़ चली गई आपकी।
थैंक यू करते हैं यूनिवर्स को मैं कि मैं जिंदा हूँ। फिर मैं अपने नियर डियर वन को थैंक यू करती हूँ जो मेरे है, फिर मैं यूनिवर्स के लिए थैंक यू करती हूँ। This is how I start and it has made tremendous change in my life, tremendous change.
बिल्कुल।
मतलब मैं इस सबको कहूंगी और सर को मैं आप व्हाट्सएप सर मैं आपको भेज दूंगी, आप दे, देखना चाहें तो।
हाँ, मेरे को भेज दीजिएगा, मैं शेयर कर दूंगा सबके साथ।
हाँ हाँ सर, सर माइंड ब्लोइंग। और किरण तुम बिल्कुल चिंता मत कर बच्चे, मैं तो अभी भी उतनी कंटिन्यूटी में नहीं हूँ, चार दिन करती हूँ नहीं छोड़ देती हूँ, क्योंकि ओल्ड हैबिट डजंट डाई, वो जाती नहीं है। बहुत ही मेहनत करनी पड़ेगी हमको, मैं ये फ्रैंकली बता रही हूँ। लेकिन हमें सर का साथ है, हमें अपनी ग्रुप का ग्रुप एनर्जी है हमारे पास, और हम अगर इसको लेके चलेंगे और तो हम लोग डेफिनेटली एक ट्रांसफॉर्मेशन है जो अपनी अपनी लाइफ में ला सकते हैं।
बिल्कुल, और खुद के ऊपर ही काम करना है हमें। ये Transformational Yoga खुद के लिए है, ये सिर्फ आपके लिए है, ये पर्सनल चीज़ है। ठीक है, मेरी, मेरा इतना काम है कि मैं आपको सिखा दूं, उसके बाद ये पर्सनल है। योग जो है बहुत ही पर्सनल है। हाँ, समाज के स्तर पर भी बहुत बदलाव होते हैं, लेकिन वो पर्सनल होने की वजह से होते हैं। जब एक एक आदमी ठीक होता है तो पूरा समाज ठीक होता है। और कई बार ऐसा होता है कि हमें इतनी गहरी फिलोसफी नहीं समझ में आती, कई बार ऐसा होता है कि इतनी मोटिवेशनल बातें नहीं समझ में आती, नहीं किताब में मन लगता, तो उस टाइम पर प्राणायाम एक शब्द लिख लो। अगर आप अभी श्वास को बदलेंगे तो अभी मूड आपका चेंज होने वाला है, 100% केमिकल चेंजेज होंगे आपके अंदर।
एग्जैक्टली,
तो प्राणायाम को पकड़ लो उस टाइम पर, वहाँ से शुरू करो। जब आपको समझ में ना आए कि मैं आसन करूँ, ये करूँ, वो करूँ, ध्यान करूँ, क्या करूँ, आप प्राणायाम करो, क्योंकि वो आपके शरीर और आप, आपके मन दोनों के बीच का सेतु है, वो बीच से निकलता है।
बिल्कुल,
जब उस पर करोगे, अभी मैं आपके श्वास को रुकवा दूं तो आप कुछ नहीं सोच पाएंगे। अभी श्वास की गति तेज करवा दूं तो आपका मेंटल पैटर्न अभी चेंज हो जाएगा, माइंडसेट चेंज हो जाएगा। तो प्राणायाम एकदम साइंटिफिक है। अगर कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आप सिर्फ प्राणायाम से शुरू करो, और कुछ नहीं समझ में आया उसमें भी तो कपालभाति करना शुरू कर दो, एक्सहेल करना शुरू कर दो। वो मुन्ना भाई एमबीबीएस में देखा ना, वो डॉक्टर अस्थाना हंसना शुरू कर देता है।
यस,
तो ऐसे ही आप कपालभाति को पकड़ लो, आप कपालभाति करना शुरू कर दो। जब आपको कोई चीज़ समझ में ना आए आप एक्सहेल करना शुरू करो। एक्सहेल करेंगे, नाभि जैसे आपका पेट से श्वास चलना शुरू होगा, मेंटल क्लियरिटी आनी शुरू हो जाएगी। एब्डोमिनल ब्रीदिंग जैसे ही शुरू होगी ना आपकी, जीवन में समझ लो बदलाव शुरू हो गया।
बिल्कुल।
अभी आप चेक करना, पेट से लेते हो सांस या चेस्ट से लेते हो, जिस दिन नाभि से श्वास चलेगा उसी दिन बदलाव आपके जीवन में शुरू हो जाएगा। तो प्राणायाम एक की है।
सर मैं यहाँ पे एक चीज और सॉरी बोल रही हूँ सर, जो चेंज की बात मैं बोलती हूँ सर, अब लोग नोटिस करने लगे हैं मुझे। In fact my own daughter said thank you to me जब वहां पर वापस आने की, मम्मा you have given me this space और आई एम रियली थैंकफुल, लेकिन मेरे पास मेरी जो अपनी प्रॉब्लम है वो मेरी, मेरी है, इसमें आपका कोई रोल नहीं है। तो मतलब ये कितनी बड़ी बात है जो मेरे को सुनने को मिली सर, जिसके लिए मैं पता नहीं कितने दिन से वेट कर रही थी।
और लोग भी चेंज देखते हैं तो कहते हैं कि मैम क्या किया आपने, what have you done that you had become so calm, और अच्छा लगता है। तो ये सब चीजें आ जाएंगी। और ये मैंने तो बहुत थोड़ा किया, देखिए मैं बहुत ज्यादा ज्यादा नहीं किया, लेकिन हाँ मैंने अफर्मेशंस, ब्लेसिंग्स, ये चीज और प्राणायाम, ये तीन चीज पे बहुत काम किया है सर।
मैं मैं आपके लिए तो खुश हूँ, लेकिन आपकी बेटी के लिए मैं ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि उसको ये रियलाइज हुआ कि मेरी समस्याओं का कारण मैं ही हूँ।
हाँ। ये
ये स्पिरिचुअल अवेकनिंग है।
हाँ।
जब आपको लगता है कि आपके घर वाले आपको परेशान कर रहे हैं, दूसरा व्यक्ति आपको दुखी कर रहा है, तो आप समझो अभी नहीं बात बन रही, अभी आप चेतना का विकास नहीं हो रहा।
यस। नहीं,
जिस दिन आप सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेते हो कि वो जो लोग हैं उनको भी तो एक्सेस हमने ही दिया है,
यस। हम्म।
वो जो दुख का कारण है वो ना हो के हम खुद ही हैं, तो फिर आप समझो कि हाँ अब स्पिरिचुअल अवेकनिंग शुरू हुई है, अब आप, आपका विकास हो रहा है अंदर से।
हम्म।
चलिए उसके बाद कोई और हो तो बताइए। सरिता जी अभी थोड़ी देर शांत हो, सांस डीप ब्रीथ करते हैं।
सर मैंने विपश्यना ध्यान भी किया मैंने दस दिन तक।
बहुत बढ़िया।
जी।
अभी उस विपश्यना को छोड़ो, आप सिर्फ प्राणायाम करो। विपश्यना थोड़ी नेक्स्ट लेवल की चीज़ है, बहुत बढ़िया है वो, लेकिन अभी नेक्स्ट लेवल के।
सर उस जो मैंने आपको बात बताई उसमें इम्प्रूवमेंट होगा?
हाँ बिल्कुल होगा ना, पंद्रह दिन आप करो, उसके बाद मुझे बताना।
और सर जो अभी आपने पीछे जो क्लासें अभी शायद चल रही है जो कराई थी वही कर सकते हैं या और भी कोई कर सकता है?
कोई भी कर सकता है। जो सेल्फ हीलिंग की थी, देखो सेल्फ हीलिंग की तो वो तो लाइव क्लास थी।
सर वो तो मैंने जैसे
माइंडफुलनेस कोई भी कर सकता है, कभी भी कर सकता है। वो प्रैक्टिसेस हैं वो सारी हमारी हर रोज़ की हम करते हैं, वो कोई भी कर सकता है। Transformational Yoga भी स्टार्ट होने वाला है, ये भी आप सीख लोगे तो बहुत बढ़िया रहेगा आपके लिए। चलिए उसके बाद वो भी हुआ ही नहीं तो करोगे कहाँ से।
सर वो तो मैंने नहीं किया क्लास।
अभी नेक्स्ट और कौन है बताइए, और किसी का कोई सवाल हो तो फिर छोटा सा meditation करके फिर आज के सेशन को एंड करेंगे हम, छोटे से ध्यान के साथ। किसी को कुछ बोलना है तो अभी बोल सकते हैं, दो मिनट
सर लंच या डिनर की टाइमिंग्स बता दीजिए कि पहले कर लें या बाद में करें।
आप लंच करें, चार पाँच बजे कुछ हल्का फुल्का खाएं और फिर डिनर उसके बाद करें।
Okay
डिनर करके आप yoga practice ना करें, ये ध्यान रखना।
fine sir, thank you.
ये सात दिन के बारे में पूछ रही हैं जो yoga हम करेंगे, तो मैंने ग्रुप में भी डाला था। आपको लंच करना है, चार पाँच बजे कुछ खा लो, उसके बाद दो तीन घंटे खाली रहो, खाली पेट फिर प्रैक्टिस करनी है, फिर साढ़े नौ बजे आप डिनर करो।
सिर्फ सात दिन की बात आप एडजस्ट कर सकते हैं।
लिक्विड में ले सकते हैं सर, तीन चार घंटे के बीच में।
लिक्विड हाँ ले सकते हो, लिक्विड ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम।
हेलो।
जी बबीता जी,
हरिओम सर।
हरिओम जी।
अ, सर ये अ, ये कोर्स मैं भी करना चाहती हूँ, बट मैं ना नौ बजे के बाद फ्री रहूंगी रात को, तो ये वीडियो मिल जाएगी जो आपने?
हम्म हम्म। हाँ हाँ, वीडियो सारी मिलेंगी, सारी हर रोज़ की वीडियो सबको मिलेंगी
ठीक है सर, thank you.
जी।
Hariom sir.
जो ग्रुप में कनेक्टेड नहीं है वो मेरा नंबर मैं अभी यहाँ भी शेयर कर देता हूँ, मेरे नंबर पर मैसेज कर देना जो इंटरेस्टेड हैं उनको मैं ग्रुप में ऐड कर दूँगा।
जी।
सर आपका नंबर दीजिए ना।
ग्रुप इसमें डाल दिया मैंने चैट में, ये नंबर है मेरा, तो इस पर आप व्हाट्सएप मैसेज छोड़ दीजिएगा जिनको ज्वाइन करना है, इंटरेस्टेड हैं जो, तो आपको ग्रुप में ऐड कर दूंगा मैं।
ओके। हाँ ये ये।
चलिए उसके बाद छोटे से ध्यान के लिए हम बैठ जाएंगे। बाद में भी ये नंबर है, किसी टाइम आप कुछ इन्फॉर्मेशन लेनी है तो ले सकते हैं। कल शाम से शुरू होगा कोर्स, कल साढ़े सात बजे शाम से।
और सर इसमें फैन का क्या रहेगा, ऑन रहेगा या ऑफ रहेगा?
वो तो आपके ऊपर डिपेंड है, आप बटन दबा दोगे तो ऑन हो जाएगा, आप बंद कर दोगे तो ऑफ हो जाएगा।
<laughs> वो नहीं, वो चीज नहीं, क्योंकि उसी तरह से आ, हमें जगह वो करनी पड़ेगी ना।
फैन गर्मी है तो ऑन रखो और सर्दी है तो ऑफ रखो, कोई मतलब नहीं इसका फ़ैन से। आप कंफर्टेबल होने चाहिए, एसी में भी बैठ के आप कर सकते हो, बस बहुत ज़्यादा चिल नहीं कर लेना। आप कंफर्टेबल होने चाहिए और आपको आवाज़ आनी चाहिए। अगर फ़ैन आप बहुत तेज़ चला रहे हो और आप सिर्फ मोबाइल से सुन रहे हो तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है, फिर आप ईयरफोन यूज करना है, बड़ा स्पीकर लगाना, ठीक है। चलिए किसी भी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाइए, आंखें बंद करके बैक स्ट्रेट करके पाँच सात मिनट छोटा सा ध्यान करेंगे। एक ये जो अभी शिक्षा ली है हमने, जो समझी है, उसी को थोड़ा सा अपने अंदर उतार लेंगे। आंखें बंद, कमर गर्दन सीधी, दो चार लंबे गहरे श्वास लें, लंबे गहरे श्वास लें। थोड़ा श्वास को लंबा करें, जो भी श्वास चल रहा है उसे थोड़ा लंबा और गहरा करें।
अपने हर श्वास को अपने पूरे शरीर में फैलता हुआ महसूस करें। और महसूस करें कि हर एक्सहेल के साथ जैसे ही आप श्वास को बाहर छोड़ रहे हैं, हर श्वास के साथ आपके, आपका शरीर स्थिर होता जा रहा है, स्टेबल हो रहा है, मूर्तिवत हो रहा है। ऐसा भाव करें। महसूस करें कि हर एक्सहेल के साथ आप धीरे धीरे एक पत्थर की मूर्ति बनते जा रहे हो। जैसे महात्मा बुद्ध की मूर्ति देखी है आपने, वैसे ही श्वास आ रही है, श्वास जा रही है और हर एक्सहेल के साथ आपका पूरा शरीर मूर्तिवत होता जा रहा है। धीरे धीरे मेरे हर काउंट के साथ आपका शरीर स्टैचू होता जा रहा है। वन, जैसे पूरा शरीर पत्थर का हो गया, ऐसा महसूस करें, स्थिर हो गया। खुद को विजुलाइज करें, एक मूर्ति के रूप में देखें। टू, मेरे हर काउंट के साथ धीरे धीरे स्थिर होते जा रहे हैं। इन थ्री, अब अपना ध्यान अपने शरीर पर घुमाएं। जिन जिन बॉडी पार्ट्स का मैं नाम लूं उनको अपने मन की आंखों से देखना। दोनों पैर, अपना सारा फोकस अपने पैरों पर लेके जाएं। दोनों पिंडलियां, काफ मसल्स, थाइज, हिप्स, आपकी पूरी कमर, महसूस करें अपनी कमर को। दोनों कंधे, दोनों हाथ, चेस्ट, अब्डोमेन, गर्दन से नीचे का पूरा शरीर महसूस करें। भौतिक शरीर को महसूस करें, फिजिकल बॉडी को महसूस करें। आपका सिर, चेहरा, आंखें, होंठ, नाक, कान महसूस करें। अपने भौतिक शरीर को महसूस करें। अपने भौतिक शरीर के प्रति जागरूक हों। अब धीरे धीरे अपना ध्यान अपने शरीर से हटा के अपने प्राण शरीर पर लगाएं। अपनी आ रही जा रही श्वास को महसूस करें कि सिर्फ श्वास चल रही है। जैसे भौतिक शरीर धीरे धीरे मिट गया है, सिर्फ श्वास ही बाकी है, सिर्फ श्वास ही चल रही है। अपनी आ रही जा रही श्वास को महसूस करें। श्वास आ रही है, पूरे शरीर में फैल रही है और पूरे शरीर का तनाव खिंचाव लेके बाहर जा रही है। इसी धारणा को कुछ देर के लिए करें। अपने शरीर के ऊर्जा तंत्र को महसूस करें, अपनी नस नाड़ियों को महसूस करें, जो एक प्राण विद्युत आपके शरीर में दौड़ रही है, उसे महसूस करें।
अब धीरे धीरे अपना ध्यान अपने श्वास से हटा के अपने मन पर इस समय आप कैसा महसूस कर रहे हैं, अपनी भावनाओं पर लेके जाएं। इस समय मन के स्तर पर कैसा महसूस कर रहे हैं। हो सकता है बहुत खुश हो, हो सकता है दुखी हो, हो सकता है बोर हो रहे हो, जो भी हो रहा है सिर्फ देखना है उसको, बदलना नहीं, सिर्फ जानना। अब धीरे धीरे अपनी भावनाओं से उठा के अपने माइंड को, इस समय मन में क्या चल रहा है, अपने साइकिक बॉडी यानी आपके विचार, मन में क्या विचार चल रहे हैं, क्या थॉट प्रोसेस चला हुआ है, उसे चेक करें। सिर्फ चेक करना, चेंज नहीं करना। क्या सोच रहे हो इस समय आप? कुछ देर के लिए जानना है कि आप क्या सोच रहे हैं। इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करो। क्या उथल-पुथल चली हुई है इस समय आपके बुद्धि में? जैसे आप सारा दिन दूसरों को चेक करते हो कि दूसरे के दिमाग में क्या चल रहा है, खुद को चेक करो, क्या सोच रहे हो आप।
अब धीरे धीरे अपना ध्यान अपने विचारों से हटा के जो इस सारे प्रोसेस को जो देख रहा था, जो शरीर को महसूस कर रहा था, जो भावनाओं को महसूस कर रहा था, जो विचारों को देख रहा था, उसे देखने पर लगाओ। ऑब्जर्व द ऑब्जर्वर, कि कौन इन आंखों से देखता है, कौन इन कानों से सुनता है, कौन इस नाक से स्मेल करता है, इस त्वचा से महसूस करता है। खुद से पूछो कि मैं कौन हूँ, हु एम आई। कौन है जो इस बुद्धि से सोचता है, कौन है जो अपने मन में भावनाओं को महसूस करता है, कौन है इस शरीर से जो श्वास लेता है, कौन है जो इस शरीर से पंच कर्मेंद्रियां, ज्ञानेंद्रियों से इस पूरी लाइफ को एक्सपीरियंस कर रहा है। Who am आई? कौन है जो सुखी हो रहा है, दुखी हो रहा है? आप बोलते हैं मैं दुखी, तो मैं कौन? कौन आप? उस मैं का मतलब क्या है? इसी सवाल को गहरा उतरने दें कि मैं कौन हूं, हु एम आई।
अब यहीं से धीरे धीरे गहरा श्वास भरें और तीन बार ओम का उच्चारण करें। एक गहरा श्वास भरें, लंबा ओम का उच्चारण, पूरी बॉडी को, माइंड को वाइब्रेट होने दें, एक एक सेल में वाइब्रेशन होने दें। तीन बार रिपीट करें। पूरे हृदय से परमात्मा का धन्यवाद दें इस शरीर के लिए, इस जीवन रूपी अवसर के लिए, जिसकी ये बुद्धि मिली, ये मन मिला, ये शरीर मिला, ये प्राण मिला। आप इस लाइफ को एक्सपीरियंस कर पा रहे हैं इस डिवाइस के थ्रू, इस साधन के द्वारा इस जीवन को अनुभव कर पा रहे हैं। धन्यवाद दें इस चीज़ के लिए। धन्यवाद दें कि आप जीवित हैं। धन्यवाद दें कि आपके सिर के ऊपर छत है, खाने के लिए भोजन है। जो भी मिला है उसके लिए अनुग्रह का भाव, ग्रेटिट्यूड, धन्यवाद का भाव मन ही मन में बोलें।
जो है उसका धन्यवाद दें, जो नहीं है उसकी शिकायत ना करें। जैसे ही आप शिकायत के भाव में रहते हैं, आप लो वाइब्रेशन में रहते हैं, और जैसे ही आप धन्यवाद के भाव में रहते हैं तो एक पूर्णता का आभास, एक, एक अबंडेंस आपको फील होता है। आपकी वाइब्रेशन हाई होती है। सबसे बेसिक प्रैक्टिस है वाइब्रेशन को हाई करने के लिए धन्यवाद का भाव। दोनों हाथ आपस में रब करें, पहले से ज़्यादा अवेक, अवेयर महसूस करते हुए, जागृत महसूस करते हुए, जीवित महसूस करते हुए धीरे धीरे दोनों हथेलियों को अपने पूरे शरीर पर अप्लाई करें, हीलिंग एनर्जी को अप्लाई करें, पूरे शरीर को एक हीलिंग टच दें, धन्यवाद दें। पूरे शरीर को एक हीलिंग टच दें, अपने शरीर को एक हीलिंग टच, धन्यवाद दें। अलग अलग बॉडी पार्ट्स को टच करें और धन्यवाद दें। दोनों हाथ प्रेयर पोजीशन में एक साथ मिलके बोलेंगे, लोकाः समस्ताः सुखिनो भवन्तु। ओम शांति शांति शांति। आप सबका धन्यवाद, सबको नमस्ते। आप सबके अंदर बैठे परमात्मा को धन्यवाद करता हूँ। उम्मीद है जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा था वो थोड़ा बहुत समझ में आया होगा आपको, और नहीं भी आया हो तो आप किसी टाइम भी पूछ सकते हैं। जितनी मेरी बुद्धि और मेरा ज्ञान था उतना मैंने कोशिश की। अब मेरा नंबर सबके पास है, अगर जिसको भी ज्वाइन करना हो कोर्स वो आप मैसेज करके किसी भी टाइम कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए आप बता सकते हैं, पूछ सकते हैं। अपना कीमती समय देने के लिए सबका धन्यवाद। सबको शुभ रात्रि, सबको नमस्ते जी।